Welcome to onlyias। स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs revision for prelims 2021 में। Environment के current affairs के रिवीजन का ये हमारा दसवां लेक्चर है। आज के इस सेशन में हम जून महीने के Environment के current affairs को रिवाइज करेंगे।
इस सेशन का first important article climate breakthrough summit के बारे में है। अभी हाल ही में इसे कंडक्ट किया गया है। क्यों कंडक्ट किया गया ये बड़ा सवाल है, फिर बाकी की बातें समझेंगे। इसे इसलिए कंडक्ट किया गया ताकि हम ये देख सकें कि जो दुनिया में कई सारे क्रिटिकल सेक्टर्स हैं like steel, shipping, green hydrogen, nature, इसमें क्या प्रोग्रेस हो रही है, इसे हम इवेल्युएट करें। कई सारी एजेंसीज इस समिट में इन्वॉल्व हुई। कौन कौन सी agencies? World Economic Forum, Mission Possible Partnership, United Nations Climate Champions और United Kingdom Climate Change Conference presidency जो है वो भी इसका हिस्सा रही। ये जो ब्रेक थ्रू है इसका एक major objective net zero emission को अचीव करना है। नेट जीरो एमिशन का मतलब समझते हैं ना, ये नहीं कि हम एमिशन करेंगे ही नहीं, रेदर अगर आप कार्बन का एमिशन कर रहे हैं तो कुछ ऐसी टेक्नोलॉजी ऑप्ट करिए कि जितने कार्बन का एमिशन आपने किया है, लाइक 100 यूनिट कार्बन का एमिशन आपने किया है तो आप 100 यूनिट कार्बन को सोखने में मदद करें Environment में, या तो पेड़ लगाइए या फिर जो कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन टेक्नोलॉजी है उसका इस्तेमाल करिए, तो माना जाएगा कि आपका जो एमिशन है वो नेट जीरो है, नेट जीरो निकल के आना चाहिए। ठीक है, क्या हाईलाइट रही इस समिट की? इस समिट के दौरान जो यूनाइटेड नेशंस है उन्होंने ये कहा कि हम सभी लोगों को कोऑर्डिनेट करना होगा ताकि हम ग्लोबल लेवल पे नेट जीरो एमिशन का जो टारगेट है वो अचीव कर सकें। यूनाइटेड नेशंस ने ये भी डिमांड रखी है कि हमें 2050 तक जो हमारा टारगेट है कि जो ग्लोबल वार्मिंग है उसे हम प्री इंडस्ट्रियल लेवल से 1.5 डिग्री के ऊपर नहीं जाने देंगे, रोकेंगे यहाँ पे। मैरेस्क, ये दुनिया का काफी बड़ा कंटेनर शिपिंग लाइन और वेसल ऑपरेटर है, इन्होंने भी इस कैंपेन को ज्वाइन कर लिया है। कई सारे जो प्राइवेट ऑपरेटर्स हैं उन्हें भी कहा जा रहा है कि आप इसका हिस्सा बनिए, क्योंकि बहुत ज्यादा एमिशन तो यही करते हैं ना। देखिए, रेस टू जीरो कैंपेन, एक कैंपेन चल रहा है दुनिया में, वो क्या है? रेस टू जीरो, ये जो कैंपेन का नाम है, ये एक यूएन बैक्ड ग्लोबल कैंपेन है जिसमें कोशिश ये की जा रही है कि जो नॉन स्टेट एक्टर्स हैं लाइक कंपनीज, जो वेसल ऑपरेटर्स हैं, उनको इसका हिस्सा बनाया जाए। सिटीज, रीजन्स, फाइनेंशियल और एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस, इन सभी लोगों को इस कैंपेन का हिस्सा बनाया जा रहा है ताकि हम जो ग्लोबल एमिशन है उसे कम कर सकें और एक हेल्दियर, फेयरर और जीरो कार्बन वर्ल्ड को स्टैब्लिश कर सकें। जो रेस टू जीरो कैंपेन है इसमें ये कोशिश करते हैं कि जो कई सारे नॉन स्टेट एक्टर्स हैं या नेशनल गवर्नमेंट्स हैं वो क्लाइमेट एम्बिशन अलायंस को ज्वाइन करें। क्या है ये climate ambition alliance, alliance CAA? इसमें 120 देश हैं, कई सारे प्राइवेट प्लेयर्स भी हैं। ऑब्जेक्टिव यही है कि 2050 तक हमें net zero green house gas emission achieve करना है।
जो सिग्नेटरीज इस अलायंस के हैं वो वर्तमान में 23% ग्लोबल ग्रीन हाउस गैस के एमिशन को कवर करते हैं और 53% ग्लोबल जीडीपी का कवरेज इनके पास है। क्या इंडिया इसका हिस्सा है इस अलायंस का? बिल्कुल नहीं। India is not part of climate ambition alliance.
हमारा next article state of finance for nature report के बारे में है। एक रिपोर्ट है ये। इस रिपोर्ट को रिलीज किया गया है अभी हाल ही में ताकि जो नेचर बेस्ड सॉल्यूशंस हैं हम उनमें ज्यादा इन्वेस्टमेंट कर सकें। देखिए, हमारे नेचर को कई तरीके से थ्रेट होता है। थ्रेट किन किन तरीकों से होता है वैसे तो आप जानते हैं, फिर भी मैं एग्जाम्पलीफाई कर देता हूं। कई सारे डिजास्टर्स आते हैं, क्लाइमेट चेंज हो रहा है, बायोडाइवर्सिटी का लॉस हो रहा है, पानी की कमी हो रही है, लोगों की हेल्थ भी इस वजह से खराब हो रही है। अगर कोई ऐसा सोल्यूशन निकाला जा रहा है जो इन प्रॉब्लम्स को एड्रेस करेगा तो इसमें हमें इन्वेस्टमेंट की जरूरत होगी। इन्वेस्टमेंट कहां कितना हो रहा है इसके बारे में कोई रिपोर्ट तो हमारे पास होनी चाहिए ना। तो इस रिपोर्ट को भी रिलीज किया गया। किसने किया? तीन एंटिटीज इन्वॉल्व थी, United Nations Environment Programme, World Economic Forum और एक इनिशिएटिव भी इसका हिस्सा था, नाम था इकोनॉमिक्स ऑफ लैंड डिग्रेडेशन। ये ग्लोबल ट्रेंड ट्रैक कर रहे हैं कि पब्लिक प्राइवेट इन्वेस्टमेंट इस फील्ड में कितना हो रहा है, जहां पे नेचर को जो नुकसान पहुंचाने वाली चीजें हैं उनके फील्ड में हम इन्वेस्टमेंट कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं। तो नेचर बेस्ड सॉल्यूशंस के लिए जिससे सोशियो इकोनॉमिक चैलेंजेस एड्रेस हो जाएंगे, हम उनके लिए कितना और क्या काम कर रहे हैं। क्या इंपॉर्टेंट फाइंडिंग्स इस यहां पे निकल के आई हैं। ये कहा गया कि नेचर बेस्ड सॉल्यूशंस के लिए पूरी दुनिया में लगभग 133 बिलियन डॉलर खर्च किए जा रहे हैं एक साल में, जो कि ग्लोबल जीडीपी का 0.10% है। इसमें सबसे ज्यादा पब्लिक इन्वेस्टमेंट आ रहा है वो यूएसए की तरफ से आ रहा है, अप्रॉक्सीमेटली 36 बिलियन डॉलर का इन अ ईयर। उसके बाद नंबर चाइना, जापान, जर्मनी और ऑस्ट्रेलिया का है। नेक्स्ट आर्टिकल ब्लू फिंड महसीर के बारे में है। एक प्रकार की मछली है ये। न्यूज में इसलिए आई because IUCN full form है International Union for Conservation of Nature, इन्होंने अपने रेड लिस्ट में इसे इंडेंजर्ड से लीस्ट कंसर्न कैटेगरी में डाल दिया है। ये अच्छी बात है, बायोडाइवर्सिटी से संबंधित बहुत कम अच्छी खबरें आती हैं, तो बढ़िया खबर आई है इस बार। महसीर बिलोंग करता है जीनस टॉर से। देखिए, इस जीनस की बहुत सारी सब स्पीसीज हैं जो इंडिया में पाई जाती हैं और भी साउथ एशिया की कंट्रीज में। ब्लू फिंड महसीर और टॉर खुदरी, ये कुछ सब स्पीसीज हैं महसीर की। यहां पर आईयूसीएन स्टेटस अब इनका लीस्ट कंसर्न हो चुका है, जैसा कि हमने न्यूज में देखा। फीचर्स की बात करें तो सिल्वर और ब्लूइश कलर्ड फिश होती है ये। ब्लड रेड यानी बहुत गाढ़ा लाल जो होता है वैसे इनके फिन्स होते हैं, या फिर ब्लूइश टिंज आपको देखने को मिलेगा। ये एक इंडिकेटर स्पीसीज है। इंडिकेटर स्पीसीज का मतलब समझते हैं क्या? बहुत सेंसिटिव होते हैं ये। अगर जरा सी पानी में गड़बड़ी हुई, पोल्यूशन फैला तो ये बियर नहीं कर पाते। मतलब डिसॉल्व ऑक्सीजन लेवल को लेकर काफी सेंसिटिव हैं। वाटर टेम्परेचर, क्लाइमेटिक चेंज, अगर पोल्यूशन हुआ पानी में तो ये बियर नहीं करेंगे और खत्म होने लगेंगे। तो आपको समझ में आ जाएगा कि जो पानी है वो सही नहीं है।
ये इकोसिस्टम हेल्थ के एक इंडिकेटर की तरह वर्क करते हैं क्योंकि इनको प्योर Environment की रिक्वायरमेंट होती है। ये फीड करते हैं प्लांट्स पे, फ्रूट्स पे, इंसेक्ट्स पे और श्रिम्प्स पे। ये प्रेडेटरी भी होते हैं और कई बार तो छोटे महसीर को भी मार देते हैं और खा जाते हैं। ये गलत काम करते हैं ये, बट ठीक है। हैबिटेट की बात करें तो ये जो मुलामुथा रिवर है पुणे में, वहां पर पाए जाते हैं। कृष्णा रिवर बेसिन का पार्ट है वैसे ये। इसके अलावा ये डेक्कन प्लेटू के कुछ और भी नदियों में आपको मिल जाएंगे। माइग्रेटरी स्पीसीज है ये। जब बारिश का मौसम आता है तो नदी का जो अपस्ट्रीम होता है, जिधर से पानी आ रहा होता है, ये उधर जाने लगते हैं। ठीक है। कंजर्वेशन इनिशिएटिव जो टाटा पावर चला रहा है उसके बारे में बता दूं। टाटा ग्रुप पिछले 50 सालों से ब्लू फिंड और गोल्डन महसीर को कंजर्व करने के लिए प्रयास कर रहे हैं। इन्होंने महाराष्ट्र के लोनावला में, पुणे के नजदीक में वेलवान हैचरी में एक आर्टिफिशियल लेक बनाई है। इस लेक को बनाने के लिए इंद्रायणी रिवर को डैम किया गया, मतलब उसके पानी को रोका गया। इस आर्टिफिशियल लेक में ब्लू फिंड और गोल्डन महसीर की जो स्पीसीज हैं उनको इकट्ठा करके कंजर्व किया जाता है। एक बार जब ये अंडे दे देते हैं तो 4 से 6 महीने तक वो यहीं पे रहते हैं। जब ये फिशेस आ जाती हैं तो इनको कई सारे फिशरीज डिपार्टमेंट को सौंप दिया जाता है ताकि इन्हें अलग-अलग लेक्स और रिवर्स में इंट्रोड्यूस किया जा सके और इनकी डाइवर्सिटी इंडिया में बढ़े। तो काफी अच्छा काम किया जा रहा है इस इनिशिएटिव के तहत। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल ब्लैक कार्बन के बारे में है। वर्ल्ड बैंक ने अभी एक रिपोर्ट को रिलीज किया है। टाइटल था glaciers of the Himalayas, climate change, black carbon and regional resilience. देखिए इस रिपोर्ट के बारे में जानेंगे। एक टर्म यहां पे आ रहा है, उसका मतलब आप समझ लीजिए H K H K. H K H K का मतलब है हिमालयाज, काराकोरम, हिंदुकुश। ये मतलब हुआ एच के एच के का। ये जो माउंटेन रेंज है इसमें लगभग 55,000 ग्लेशियर्स आपको मिलेंगे। अगर आप नॉर्थ पोल और साउथ पोल के बाहर आएं तो जितना फ्रेश वाटर आपको एच के एच के में मिलेगा उतना कहीं और नहीं मिलेगा। ठीक है, बाकी नॉर्थ पोल साउथ पोल में तो डेफिनेटली बहुत सारा पानी है ग्लेशियर्स के फॉर्म में। जो आइस रिजर्व है यहाँ का वो 3 इंपॉर्टेंट रिवर बेसिन्स को फीड करता है साउथ एशिया के, 2000 इंडस, गंगेस और ब्रह्मपुत्रा, जिनके आसपास 750 मिलियन लोग रहते हैं। मतलब काफी इंपॉर्टेंट रीजन है ये इस लिहाज से। देखिए ब्लैक कार्बन को काफी हाईलाइट किया गया है इस रिपोर्ट में। ब्लैक कार्बन आप समझ लीजिए, ब्लैक कार्बन एक शॉर्ट लिव्ड क्लाइमेट पोल्यूटेंट है। छोटे-छोटे कार्बन के पार्टिकल्स होते हैं जो एटमॉस्फेयर में ट्रेवल करते रहते हैं। ये सेकंड लार्जेस्ट कंट्रीब्यूटर है वार्मिंग के लिए।
जस्ट आफ्टर कार्बन डाइऑक्साइड। होता क्या है कि ये सोलर एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लेते हैं, क्योंकि ब्लैक कलर आपको पता है सबसे ज्यादा एनर्जी को एब्जॉर्ब करता है। इसके बाद ये एटमॉस्फेयर को गर्म कर देते हैं। जब ये अर्थ के ऊपर गिरते हैं तो सरफेस को डार्कन कर देते हैं, काला कर देते हैं, चूंकि ब्लैक पार्टिकल्स होते हैं। स्नो या आइस के ऊपर गिरे तो उसके सरफेस को भी डार्कन कर देते हैं। तो होता क्या है कि जब ये पार्टिकल्स स्नो या आइस के सरफेस पे जम जाते हैं तो उनका जो एल्बिडो है वो रिड्यूस हो जाता है, कम हो जाता है। एल्बिडो का मतलब ये है कि जो उनकी रिफ्लेक्टिंग पावर होती है, जैसे बर्फ के ऊपर अगर सन रेज पड़ती हैं तो रिफ्लेक्ट कर देता है, वो कम हो जाता है। इससे बर्फ गर्म होगी, गर्म होगी तो क्या होगा आपको पता है ना, तेजी से पिघलेगी। जो ग्रीन हाउस गैस एमिशन है उसके अपोजिट जो ब्लैक कार्बन है उसे आप आसानी से एटमॉस्फेयर से वॉश आउट कर सकते हैं। अगर इनके एमिशन को आप रोक दें तो ये आसानी से खत्म हो जाएंगे। लाइक गैसेस तो बहुत लंबे समय तक रह जाती हैं, ये खत्म हो जाते हैं। सोर्स क्या है? एच के एच के रीजन की हम बात कर रहे हैं। इंडस्ट्रीज, मेनली ब्रिक किल्न्स यानी कि ईंट के भट्ठे, जो घरों में लोग सॉलिड फ्यूल बर्न करते हैं, वो ये दोनों मिला के 45 टू 66% कंट्रीब्यूट करता है ब्लैक कार्बन के एमिशन में। जो ऑन रोड डीजल फ्यूल्स होते हैं वो 7 से 18% और ओपन बर्निंग जो होती है सभी सीजन्स को मिला के वो 3%। तो ये कंट्रीब्यूशन यहां यहां से आता है इसका। फाइंडिंग्स क्या निकल के आए इस रिपोर्ट में? ब्लैक कार्बन का जो डिपॉजिट है वो ह्यूमन एक्टिविटीज की वजह से काफी तेजी से बढ़ रहा है। इसकी वजह से ग्लेशियर्स और स्नो काफी तेजी से मेल्ट हो रहे हैं हिमालयन रीजन में। इससे जो ग्लेशियर्स की ऊंचाई है वो कम हो रही है क्योंकि वो मेल्ट होते चले जा रहे हैं। तो जो रिट्रीट है वो 0.3 मीटर पर ईयर की है वेस्ट में और 1.0 मीटर या 1 मीटर की है पर ईयर ईस्ट में। तो ब्लैक कार्बन क्लाइमेट चेंज के इंपैक्ट को और एड ऑन कर रहा है। दो तरीके से ये डिपॉजिट्स नुकसान पहुंचाते हैं। पहला तो ये सनलाइट के रिफ्लेक्टेंस को कम कर देते हैं, जैसे कि अभी हम बात कर रहे थे, और दूसरा ये हवा को भी गर्म करते हैं, तो वो और कंट्रीब्यूट करता है मेल्टिंग में। So that was all about black carbon. जो हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है वो साल्ट वाटर क्रोकोडाइल के बारे में है। हाल ही में जो पटासाला रिवर है, एक गांव है सिलापोखरी करके भितरकनिका नेशनल पार्क में, वहां पर एक साल्ट वाटर या एस्चुरिन क्रोकोडाइल मरा हुआ पाया गया। मैं आपको बता दूं कि उड़ीसा एकमात्र ऐसा राज्य है भारत का जहां पर आपको क्रोकोडाइल की सभी स्पीसीज मिल जाएंगी, लाइक घड़ियाल, मगर, साल्ट वाटर क्रोकोडाइल सब मिल जाएंगे। तो अगर हम साल्ट वाटर क्रोकोडाइल की बात करें तो सबसे बड़ा क्रोकोडाइल स्पीसीज है ये धरती पर जो भी पाया जा रहा है। ये काफी इनफेमस होते हैं, ग्लोबली इनफेमस हैं, मैन ईटर होते हैं। अगर आप इनके आसपास जाएंगे तो ये आपकी टांग पकड़ के खींच लेंगे और खा जाएंगे या जान से मार देंगे। तो इसके लिए काफी इनफेमस हैं। तो मुद्दे की बात यह है कि आपको इनके आसपास जाना क्यों है जब तक कि आप गलती से फंस ना जाए। हैबिटेट उड़ीसा का Bhitarkanika national park, Sundarban West Bengal में और Andaman and Nicobar island. South East Asia और नॉर्दर्न ऑस्ट्रेलिया में भी ये पाए जाते हैं। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में लीस्ट कंसर्न है। Wild life protection act of 1972 के शेड्यूल 1 में है, साइट्स के अपेंडिक्स 1 में है, लेकिन हर जगह के लिए नहीं। Australia, Indonesia, Papua New Guinea यहाँ के लिए अपेंडिक्स 2 में है। जहां पर पॉपुलेशन ज्यादा होती है वहां पर ईज दे दी जाती है, ऐसा ही होता है। थ्रेट्स की बात करें तो इलीगल हंटिंग, हैबिटेट खत्म हो रहा है। एक बड़ा मुद्दा एंटीपैथी का है, क्योंकि लोगों को पता है कि ये अगर आपके आसपास हैं तो अटैक करेंगे और जान से मार देंगे, तो अगर आसपास लोग इन्हें देखते हैं तो इनके ऊपर अटैक करके इनको जान से मार देते हैं। अभी गलत बात है, सिंस ये इस जीव का नेचर है, आप सांप को हाथ में रखकर ये उम्मीद नहीं कर सकते कि वो आपको काटेगा नहीं, आपको बच के रहना होगा और इसलिए आप उस जीव को मार तो नहीं सकते। कंजर्वेशन एफर्ट की बात करें तो जो 1975 से ministry of environment forest and climate change है वो यूएनडीपी के साथ मिलकर इनके ब्रीडिंग और रेयरिंग प्रोजेक्ट पे काम कर रही है। 1974 में हमारे पास जस्ट 96 जो साल्ट वाटर क्रोकोडाइल्स हैं वो थे। अब इनकी संख्या बढ़कर सत्रह सौ अड़सठ, one thousand seven hundred and sixty eight हो चुकी है, जो कि बहुत अच्छी बात है। लामू पोर्ट, ये हेडिंग गलत पड़ गई है, ठीक। आर्टिकल सी स्नॉट के बारे में है। सी स्नॉट एक प्रकार का स्लज होता है, कचरा, गाद, जो आपको पानी के ऊपर तैरता हुआ दिख जाएगा। हालांकि ये पानी के नीचे भी हो सकता है, ठीक है। एनवायरमेंटल कंसर्न्स रेस किए जा रहे हैं टर्की में, बिकॉज वहां पर सी स्नॉट का एक्यूमुलेशन देखा जा रहा है आसपास की वाटर बॉडीज में, जो समंदर का एरिया है वहां पर। अगर ये सी स्लज या सी स्नॉट लगातार लंबे समय तक वहां पर बना रहेगा तो डेफिनेटली वहां के इकोसिस्टम को बहुत ज्यादा नुकसान होगा। तो सी स्नॉट क्या होता है वो तो हमने समझ ही लिया कि एक पतली सी लेयर होती है जो ग्रे या ग्रीन कलर की हो सकती है, स्लज की, कचरे की, गाद की, जो आपको इस तरीके से देखने में लग सकती है, जहां आप इस इमेज में देख सकते हैं। ये एक्चुअली में जब किसी वाटर बॉडीज, किसी वाटर बॉडी में न्यूट्रिएंट की मात्रा बहुत ज्यादा बढ़ जाती है तो जो एल्गी होते हैं उनकी वजह से ये फॉर्म होता है, ठीक है। अगर आप टर्की की लोकेशन देखना चाहते हो तो इस मैप में देख सकते हैं, ये इंडिया है और यहां पर है टर्की। ये कोविड का मैप है, इसे मैंने यूज किया है लोकेशन दिखाने के लिए। ऐसा नहीं कि इंडिया इन सभी देशों पर बॉम्बिंग कर रहा है, जैसा कि आपको प्राइमा फेसिया देखने में लग सकता है, बट ऐसा है नहीं। सी स्नॉट की बात करें तो इसे फॉर द फर्स्ट टाइम 2007 में रिकॉर्ड किया गया था। उसके बाद ये ग्रीस के नज़दीक में एजियन सी में भी देखा गया। अगर आप एजियन सी की लोकेशन देखना चाहें तो ये देखिए, ये है ब्लैक सी, ये है मेडिटेरेनियन सी यानी कि भूमध्य सागर, इस मैप में यहाँ पर है ये मेडिटेरेनियन सी, और ये है एजियन सी। यहाँ पर कंट्री ग्रीस है, तो इसके आसपास भी स्लज को देखा गया। देखिए, न्यूट्रिएंट की ओवरलोडिंग की वजह से सी स्नॉट की प्रॉब्लम होती है और इसका कारण वार्म वेदर हो सकता है जो कि ग्लोबल वार्मिंग की वजह से हो रहा है, वाटर पोल्यूशन हो सकता है, अनकंट्रोल्ड डंपिंग हो सकती है जो कि हाउस होल्ड से आती है, मतलब घरों से गंदा पानी या कचरा या इंडस्ट्रियल वेस्ट हम पानी में छोड़ देते हैं, तो उसकी वजह से भी प्रॉब्लम क्रिएट होती है। अभी ये कहाँ देखा गया है, अभी प्रॉब्लम क्यों आ रही है?
सी ऑफ मरमरा में, जो टर्की का सी ऑफ मरमरा है, वहां पर ये सी स्नॉट रिकॉर्ड किया गया और लोगों को प्रॉब्लम हुई। ये देखिए, ये टर्की है और ये है सी ऑफ मरमरा, जो कि एजियन सी और ब्लैक सी के बीच में है, जैसा कि आप लोकेशन देख पा रहे हैं। तो यहां पर अभी ये रिकॉर्ड किया गया है, ये ब्लैक सी और एजियन सी के एडजॉइनिंग रीजन में आपको मिलेगा। तो यहां पर ये प्रॉब्लम है। ये मरीन सिस्टम को कैसे अफेक्ट कर सकता है? डाइवर्स ने ये बताया कि जिस रीजन में सी स्नॉट रिकॉर्ड किया गया है वहां पर बहुत बड़ी संख्या में मछलियां मर गई हैं, जिन्हें कोस्टल रीजन में भी देखा जा सकता है। ये जो सी स्नॉट या सी स्लज है, ये सरफेस को कवर कर लेता है और कई बार ये पानी में 80 से 100 फीट की गहराई तक भी पाया जाता है। अगर इसे रोका नहीं गया तो संभव है कि ये जमीन में नीचे जो लेयर होती है, जो सी सरफेस होता है, वहां पर जाके जम जाए। उसके बाद ये मरीन इकोसिस्टम को बुरी तरीके से प्रभावित करेगा। पार्टिकुलरली देखिए, पानी पॉइजन हो जाएगा इस तरीके से, तो एक्वेटिक लाइफ उसे बियर नहीं कर पाएगी, लाइक फिशेस, क्रैब्स, ऑयस्टर्स, घोंघा या सीप या फिर सी स्टार्स, ये सभी मरने लगेंगे। तो ये प्रॉब्लम तो आएगी। Next article UN CEO water mandate के बारे में है। देखिए, जो वेरियस इंडस्ट्रीज होती हैं कई सारे देशों में, उनसे जो पानी निकलता है वो अक्सर गंदा होता है, पोल्यूटेड होता है। एक इनिशिएटिव है यूएन सेक्रेटरी जनरल और यूएन ग्लोबल कॉम्पैक्ट का, जिसमें उनकी पार्टनरशिप पैसिफिक इंस्टीट्यूट के साथ भी है। इस इनिशिएटिव को 2007 में तैयार किया गया था, इस मैंडेट को 2007 में तैयार किया गया था। इसमें ये पार्टनरशिप करते हैं वेरियस इंडस्ट्रीज के साथ, ताकि उनके यहाँ से जो पानी निकल रहा है वो गंदा ना हो, वो उसे ट्रीट करें और पूरी कोशिश करें कि पानी को आसपास के रीजन में साफ रखा जाए, ताकि जो हमारा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है हम उसे अचीव कर सकें। तो एनटीपीसी लिमिटेड जो इंडिया की एक कंपनी है, उसने अभी इसे साइन कर लिया है। मतलब कि वो भी कोशिश करेंगे कि जो एनटीपीसी से पानी निकलता है वो गंदा ना निकले, वो साफ हो। एक प्रकार का ग्लोबल कमिटमेंट प्लेटफॉर्म है जहां पर कॉर्पोरेट्स एक साथ आते हैं पानी को साफ रखने के लिए। कई तरीके से पानी को इस तरीके से साफ रखा जाए कि वो सोशली इक्विटेबल हो, मतलब समाज में सभी लोगों को साफ पानी मिले, एनवायरमेंटली सस्टेनेबल हो और इकोनॉमिकली भी बेनिफिशियल हो। ऐसा नहीं कि कंपनीज लॉस में जाएं उसकी वजह से। छह कमिटमेंट एरियाज हैं इसमें। डायरेक्ट ऑपरेशन, जिसमें वो सीधे सीधे अपने यहाँ जो पोल्यूटिंग वाटर है उसको कम करते हैं। Supply chain, watershed management, collective action, public policy, community engagement और ट्रांसपेरेंसी, इन मुद्दों पर काम किया जाता है। United Nations global compact initiative के बारे में बात करें तो ये एक नॉन बाइंडिंग इनिशिएटिव है यूनाइटेड नेशंस का। पर्पज ये है कि दुनिया भर की कंपनीज को इनकरेज किया जाए कि वो ऐसी प्रैक्टिसेस या पॉलिसीज को ऑप्ट करें जो सस्टेनेबल हो और Society के लिए बेनिफिशियल हो।
यूनाइटेड नेशंस 10 प्रिंसिपल को इस तरीके से कैटेगराइज करता है, जो जिसमें शामिल हैं human right, anti corruption, environment, labour etcetera. देखिए, इस इनिशिएटिव को लॉन्च किया गया था यूएन सेक्रेटरी जनरल के द्वारा 1999 में। फर्दर इसे ऑफिशियली लॉन्च किया गया 2000 में न्यूयॉर्क में। तो आर्टिकल श्रीविल्लीपुथुर मगामलाई टाइगर रिजर्व के बारे में है। आपने पहले भी इसके बारे में सुना होगा because ये काफ़ी लेटेस्ट है। Fifty first tiger reserve of India इसे डिक्लेयर किया गया है कुछ समय पहले। कॉन्टेक्स्ट ये है कि इस पूरे टाइगर रिजर्व के कोर जोन में एक सड़क जाया करती थी, काफ़ी लंबे समय से बंद थी, लेकिन अभी उसे वापस से चालू करने की बात की जा रही है। It is a kind of shock for environmental activist कि अभी तो आपने इस एरिया को प्रोटेक्ट करने के लिए टाइगर रिजर्व डिक्लेयर किया, थोड़ा और प्रोटेक्शन ग्रांट करने की कोशिश की, और अभी आप वहां पे ह्यूमन एक्टिविटी को बढ़ाने वाले हो। इसी बात को लेकर कई सारे इन्वायरमेंटल एक्टिविस्ट ने नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी में इस बात को लेकर कंप्लेन भी की है। बात करते हैं इस टाइगर रिजर्व के बारे में। इस टाइगर रिजर्व को तमिलनाडु के पांचवें टाइगर रिजर्व के तौर पर स्टैब्लिश किया गया और इंडिया का फिफ्टी फर्स्ट। फरवरी 2021 में इसे सेंट्रल गवर्नमेंट और तमिलनाडु की सरकार ने एक साथ टाइगर रिजर्व के तौर पर डिक्लेयर कर दिया। इसमें देखिए, एक तो है मगामलाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और दूसरा है श्रीविल्लीपुथुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। दोनों को इकट्ठा क्लब किया गया और टाइगर रिजर्व बना दिया गया। वेजिटेशन की बात अगर आप करें तो यहाँ पे आपको ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट मिलेंगे, सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट मिलेंगे, dry deciduous forest, moist mixed deciduous forest और ग्रासलैंड, ये सब मिल जाएगा। फौना की बात करें तो जो मगामलाई वाला रीजन है वहां पर आपको spotted deer, Indian gaur, wild boars और कई सारे और कार्निवर्स मिलेंगे। जबकि श्रीविल्लीपुथुर की बात करेंगे तो यहाँ पे grizzled giant squirrel, flying squirrel, leopard, Nilgiri tahr, jungle cat, sambar, elephants, lion tail macaque और भी कई सारी पक्षियों की स्पीसीज भी मिल जाएंगी। श्रीविल्लीपुथुर मगामलाई टाइगर रिजर्व के अलावा, चूंकि ये पांचवा है ना तमिलनाडु में, तो चार और होंगे। जो बाकी के चार हैं दो हज़ार M T R, A T R, S T R और K M T R. Full form याद रख लीजिए। Mudumalai tiger reserve, Anamalai tiger reserve, Sathyamangalam tiger reserve और कलक्कड़ मुंडाथुरई टाइगर रिजर्व। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल देहिंग पटकई के बारे में है। हाल ही में आसाम की सरकार ने नोटिफाई कर दिया है अपना सातवां नेशनल पार्क, नाम दिया गया है देहिंग पटकई। लोकेशन अगर आप देखना चाहते हैं मैप में तो देखिए ये आसाम का मैप है और बिल्कुल इसके ऊपर के हिस्से में अपर आसाम में यहाँ पर आपको मिलेगा। ये जो डिब्रूगढ़ और तिनसुकिया डिस्ट्रिक्ट है इसका एरिया कवर होता है इस नेशनल पार्क में। ये आपको देहिंग पटकई एलिफेंट रिजर्व के एलिफेंट रिजर्व के हिस्से के रूप में मिलेगा। मतलब वो तो एरिया काफ़ी बड़ा है बट उसी का एक हिस्सा अब नेशनल पार्क भी डिक्लेयर कर दिया गया है। अपर आसाम में है, जैसा कि मैप में हमने देखा डिब्रूगढ़ और तिनसुकिया डिस्ट्रिक्ट जो है, यानी कि कोल और ऑयल रिच डिस्ट्रिक्ट है ये, वहां पर ये नेशनल पार्क डिक्लेयर किया गया है। एशिया की सबसे पुरानी ऑयल रिफाइनरी डिगबोई और ओपन कास्ट कोल माइनिंग जो लीडो में होती है वो इसी सेंचुरी के हिस्से में आ जाएंगे, नज़दीक में आ जाएंगे। ओपन कास्ट कोल माइनिंग का मतलब होता है कि सरफेस को बिल्कुल हटाकर कोल निकाला जाता है। केव माइनिंग में हम केव नुमा आकृति बनाकर उसमें से कोल निकालते हैं, ठीक है। जो देहिंग पटकई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है इसे जयपुर रेन फॉरेस्ट के नाम से भी पुकारा जाता है। इसका नाम देहिंग पटकई क्यों रखा गया, अगर आप ये जानना चाहें तो देहिंग देखिए एक नदी है जो इस नेशनल पार्क के बीच से गुजरती है और पटकई एक हिल है जिसके सराउंडिंग में, जिसके फुट हिल्स में ये नेशनल पार्क पड़ेगा। दोनों को मिलाकर देहिंग पटकई नाम रख दिया गया। फ्लोरा देखिए आउटर रीच में पड़ेगा, मतलब रेन फॉरेस्ट एरिया जो आसाम का है वो लगभग एंड हो जाता है यहाँ पे आके, तो वो रेन फॉरेस्ट वाला एरिया यहाँ पे आपको मिल जाएगा। फौना में बहुत सारे रेयर फौना आपको यहाँ पे मिलेंगे, दो हज़ार Chinese pangolin, flying fox, wild pig, sambar, barking deer, gaur, serow, Malayan giant squirrel. इसके अलावा आपको सेंचुरी में सात डिफरेंट स्पीसीज कैट्स की भी मिल जाएंगी, दो हज़ार tiger, leopard, clouded leopard, leopard cat, golden cat, jungle cat, marblehead cat. तो ये सारी कैट की प्रजातियां मिल जाएंगी आपको यहाँ पर। एसएमईज मकाक आपको यहाँ पे मिल जाता है जो कि आईयूसीएन की रेड लिस्ट में नियर थ्रेटेंड स्पीसीज है। इसके अलावा व्हाइट विंग्ड वुड डक का भी हाईएस्ट कॉन्सेंट्रेशन आपको यहाँ पे मिलता है। जैसे कि हम बात कर रहे थे कि ये सातवां नेशनल पार्क है, यहाँ पे पार्क में आर मिसिंग है, ठीक है। तो छह होंगे, तो छह कौन से हैं? दो हज़ार काजीरंगा, मानस, नामेरी, ओरंग, डिब्रू सैखोवा और रायमोना नेशनल पार्क। तो ये छह बाकी के हैं, सातवां तो अभी देहिंग पटकई आ ही गया है, ठीक है। आर्टिकल एर्गोस्टेमा क्वारेंटीना के बारे में है। ये कॉफी की एक नई प्रजाति है जिसे केरला के वागामोन हिल्स में डिस्कवर किया गया है, खोजा गया है। एग्रोस्टेमा क्वारेंटीना, इसका नाम क्वारेंटीना इसलिए रखा गया है ताकि हम कमेमोरेट कर सकें जो मिलियंस ऑफ लोग इस पैंडेमिक में मरे हैं। ये फैमिली रुबियासिया से बिलोंग करता है। एक प्रकार का हर्बेसियस प्लांट है, प्लांट है। हर्बेसियस प्लांट होने का मतलब यह है कि इसके जो स्टेम्स होते हैं उनमें लकड़ी नहीं होती, नरम होते हैं। तो ये तो हमने इस प्लांट के बारे में बात कर ली। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल पक्के टाइगर रिजर्व के बारे में है। दो सौ से ज्यादा जो कंटीजेंसी वर्कर्स हैं पक्के टाइगर रिजर्व में, वो इनडेफिनिट स्ट्राइक पे चले गए हैं बिकॉज उन्हें दिसंबर दो हज़ार बीस के बाद से वेजेस नहीं मिले हैं, पेमेंट नहीं मिली है। पक्के टाइगर रिजर्व की लोकेशन है अरुणाचल प्रदेश का जो पक्के केसांग डिस्ट्रिक्ट है वहां पर। पक्के टाइगर रिजर्व जो अपना, इसका एक और नाम है that is Pakhui tiger reserve, और इसे प्रोजेक्ट टाइगर के तहत एक रिजर्व के तौर पर डिक्लेयर किया गया। देखिए यूपीएससी ने जिस साल इस पर प्रश्न पूछा था उस साल न्यूज में पक्के टाइगर रिजर्व खूब था। उन्होंने पूछ लिया था पखुई टाइगर रिजर्व कहाँ है, और बहुत सारे बच्चे तो कंफ्यूज हो गए, उन्हें समझ में ही नहीं आया कि ये पखुई टाइगर रिजर्व ही पक्के टाइगर रिजर्व है, जबकि सवाल बहुत आसान था, लेकिन चूंकि आइडेंटिफाई नहीं कर पाए तो दिक्कत हो गई, बहुत सारे लोगों का गलत भी हो गया था।
बायोडाइवर्सिटी की बात करें तो ईस्टर्न हिमालयन बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट के रीजन में ये पड़ता है। पक्के टाइगर रिजर्व को इंडिया बायोडाइवर्सिटी अवार्ड ऑफ 2016 भी दिया गया था हॉर्नबिल नेस्ट अडॉप्शन प्रोग्राम के लिए। बरेली, कामेंग रिवर इसके वेस्ट और नॉर्थ में मिलेंगी और पक्के रिवर ईस्ट में, जिसके ऊपर इसका नाम है। आसपास में जो रिजर्व फॉरेस्ट हैं, 2000 पापुम रिजर्व फॉरेस्ट, आसाम का Nameri national park, Doimara reserve forest और ईगल नेस्ट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये सब इसके आसपास हैं। देखिए जो क्वेश्चन यूपीएससी प्रीलिम्स 2018 में पूछा गया था, that was कि पखुई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे लोकेटेड है। जवाब आसान था, अरुणाचल प्रदेश, और खूब था भी न्यूज में पक्के टाइगर रिजर्व, बट आइडिया नहीं लगा कि पक्के टाइगर रिजर्व या पक्के वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वही पखुई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, तो कंफ्यूजन हो गई थी, बट ये सवाल पूछा गया था। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल घड़ियाल के बारे में है। उड़ीसा की सरकार ने बोला है कि अगर कोई घड़ियाल को बचाएगा जो कि क्रिटिकली इंडेंजर्ड है तो उसको एक हजार रुपए का इनाम दिया जाएगा। वैसे तो देखिए कोई भी जीव अगर संकट में है तो लोगों को वैसे भी बचाना चाहिए, लेकिन घड़ियाल को बचाने के लिए एक हजार रुपए का इनाम थोड़ा कम है, थोड़ा ज्यादा रखना चाहिए था। खैर ठीक है, बात घड़ियाल की करते हैं। घड़ियाल एक प्रकार का एशियन क्रोकोडाइल की स्पीसीज है ये। इसका एक स्पेशल फीचर यह है कि लंबी और थिन स्नाउट थूथन होती है इसकी, जो पॉट घड़े की जो ऊपरी हिस्सा है उसकी तरह दिखती है, दैट्स इसे नाम घड़ियाल दिया गया है। ये नदियों में रहना पसंद करता है जो थोड़ी गहरी हो, पानी साफ हो और तेजी से बह रहा हो, जिनके आसपास का किनारा जो है वहां पर रेत हो, वहां पर ये रहना पसंद करते हैं। वैसे तो पहले ये बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, म्यांमार, नेपाल, पाकिस्तान हर जगह पाए जाते थे, बट धीमे धीमे खत्म हो गए और अब ये बहुत कम जगहों पर इंडिया और नेपाल में पाए जाते हैं। इंडिया में ये आपको सोन नदी, गिरवा, गंगा, महानदी और चंबल नदी में ही पाए जाए मिलेंगे। नेशनल चंबल सेंचुरी और कतरनिया घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है जहां पर इन्हें प्रोटेक्ट किया जाता है। आईयूसीएन रेड लिस्ट में क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, wild life protection act of 1972 में शेड्यूल वन में है और साइट्स के अपेंडिक्स वन में। खतरा इन्हें इसलिए होता है क्योंकि डैम कंस्ट्रक्ट किए जा रहे हैं, बराज, वाटर को रोक दिया जाता है, ये फ्लोइंग वाटर में रहना पसंद करते हैं तो इन्हें नुकसान होता है। कई बार ये फिशिंग नेट में फंस जाते हैं। सैंड माइनिंग की वजह से भी इनका हैबिटेट खत्म हो रहा है। कंजर्वेशन एफर्ट्स के लिए कुकरैल घड़ियाल रिहेबिलिटेशन सेंटर लखनऊ में उत्तर प्रदेश में है। नेशनल चंबल सेंचुरी जो है वो मध्य प्रदेश में है, वहां पर इन्हें कंजर्व किया जा रहा है। महानदी की बात करते हैं, ये थर्ड लार्जेस्ट पेनिनसुलर रिवर है, गोदावरी और कृष्णा के बाद उड़ीसा की सबसे बड़ी नदी है। इसका कैचमेंट एरिया छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, झारखंड और महाराष्ट्र में है। ये निकलती है अमरकंटक के साउथ में, छत्तीसगढ़ में, बस्तर हिल्स में, सेवा के नजदीक में। मेजर ट्रिब्यूटरीज में नाम लिया जा सकता है सेवनाथ का, हसदेव, मांद, इब, जोंक और तेलका। देखिए घड़ियाल के ऊपर भी क्वेश्चन यूपीएससी ने एक बार पूछा है। इसमें सिंपल क्वेश्चन ये पूछा गया था कि अगर आपको घड़ियाल को नेचुरल हैबिटेट में देखना है तो चार ऑप्शंस में से कहां ये आपको मिलेगा? भितरकनिका मैंग्रोव में, चंबल नदी में, पुलिकट लेक में या डीपोर बेल में। आपको समझ में आ गया होगा, चंबल नदी में आपको ये मिलेगा, तो सही जवाब बी है। आर्टिकल ब्रूड एक्स सिकाडास के बारे में है। यूएसए में इस समय ब्रूड एक्स सिकाडास का प्रकोप फैला हुआ है।
वहां पर ये बहुत बड़ी संख्या में आ गए हैं और न्यूज़ बन रही है पूरी दुनिया में। पूरी दुनिया में न्यूज़ बनने का कारण इसलिए है because USA के जो प्रेसिडेंट हैं जो बिडेन, वो अपनी पहले फॉरेन, पहली फॉरेन विजिट पर गए जी सेवन के समिट को पार्टिसिपेट करने के लिए। वहां पर जो प्लेन जर्नलिस्ट को लेकर आने वाला था उसके ऊपर इन सिकाडाज ने अटैक कर दिया या एकदम से बिल्कुल उसके सामने आ गए, घेर लिया उसको, तो वो उड़ नहीं पाया। इससे जर्नलिस्ट पहुंचने में डिले कर गए और उनका जो फाइनल स्टेटमेंट था वो भी डिले हुआ। इनफैक्ट एक सिकाडा तो इनके ऊपर भी कूद गया। खैर ठीक है, सिकाडा ही था, एक कीड़ा है, कोई सांप थोड़ी है, कितना बवाल मचाया जा रहा है। वैसे ये काटता भी नहीं है, तो इसी वजह से ये पूरा बिल्कुल न्यूज़ में है। जो टर्म है इसमें ब्रूड, ये सिकाडा की पॉपुलेशन को रेफर करता है। ये सिकाडा की बाकी की पॉपुलेशन से इस लिहाज से अलग हो जाते हैं because ये एक सर्टेन ईयर में ही आते हैं और एक लोकल एरिया को ही प्रभावित करते हैं। सत्रह साल बाद ये जो सिकाडा की पॉपुलेशन इस समय आई हुई है यूएसए के रीजन में, पेंसिल्वेनिया, नदर्न वर्जीनिया, इंडियाना और ईस्टर्न टेनेसी, सत्रह साल बाद वहां पर आई है। इनका टर्म होता है, मतलब कुछ सिकाडा की प्रजातियां तेरह साल में एक बार बाहर निकलती हैं, कुछ सत्रह साल में एक बार बाहर निकलती हैं और कुछ एनुअल होती हैं जो हर साल बाहर आ जाती हैं। ये तेरह से सत्रह साल के बीच में बाहर आते हैं। उसके पूरे टाइम में, उसके पहले वो जमीन के भीतर ही रहते हैं और जो ट्रीज के रूट्स होते हैं उन पर ये फीड करते हैं। सेवन स्पीसीज वैसे इनकी हैं, जिसमें से कुछ एनुअल हैं जो हर साल बाहर आ जाते हैं। देखिए, ये ना तो डंक मारते हैं और ना ही काटते हैं, लेकिन इनमें जो मेल्स होते हैं वो बहुत तेज आवाज करते हैं। एक्चुअली वो गाना गाते हैं फीमेल्स को अट्रैक्ट करने के लिए, बट उनका साउंड बहुत तेज होता है। तो अगर ये पूरे झुंड में आ जाएं और खूब तेज से चिल्लाने लग जाएं तो डेफिनेटली आपको इरिटेशन होने लगेगी। ये इतने लंबे समय तक नीचे रहते क्यों हैं, बाहर क्यों नहीं आते? क्योंकि ये उनका पूरा टाइम पीरियड होता है जिसमें वो मेच्योर होते हैं, एडल्ट होते हैं। अगर वो उसके पहले बाहर आएंगे तो कोई मार के खा नहीं जाएगा। वैसे देखिए, इनका प्रकोप इस समय काफ़ी ज़्यादा बढ़ा हुआ है, बट यूएसए में लोग इसको चॉकलेट में लपेट के खा जाते हैं, तो इनकी संख्या थोड़ी कम हो जाती है। अब आपको समझ में आ गया होगा कि सत्रह साल में एक बार पहले, उसके पहले क्यों नहीं आते, क्योंकि सत्रह साल के पहले आ जाएंगे तो लोग उसके पहले ही चॉकलेट में लपेट के खा जाएंगे, तो दिक्कत तो है। हमारा लास्ट आर्टिकल हेरिटेज ट्रीज के बारे में है। महाराष्ट्र की सरकार ने एक प्रस्ताव रखा है, वो चाहते हैं कि Maharashtra urban area protection and preservation of trees act of 1975 को वो अमेंड कर दें ताकि हेरिटेज ट्री को बचाया जा सके। हेरिटेज ट्री का क्या मतलब है? कोई भी ऐसा पेड़ जिसकी उम्र पचास, पचास या उससे अधिक साल की है, उसे हेरिटेज ट्री का दर्जा दे दिया जाएगा। कुछ स्पेसिफिक स्पीसीज होंगी जिनको नोटिफाई कर दिया जाएगा। अब पता कैसे चलेगा कि उम्र पचास साल या उससे अधिक है पेड़ की? अब इसके लिए जो गाइडलाइन है वो तैयार होगी अभी। इसे Environment डिपार्टमेंट फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के साथ कंसल्ट करके तैयार करेगा कि आखिर कैसे पता करेंगे कि कौन से पेड़ की उम्र कितनी है। अभी का जो प्रावधान है उसमें अगर कोई व्यक्ति किसी एक पेड़ को काटता है तो उसके, उसे उसे कंपनसेट करने के लिए एक पेड़ लगाना पड़ता है। लेकिन अब यहां पर प्रावधान चेंज कर दिया जाएगा।
अगर कोई व्यक्ति एक हेरिटेज ट्री को काटता है, यानी 50 साल या उससे अधिक उम्र के किसी पेड़ को काटता है, तो जितनी उस पेड़ की उम्र है उसे उतने पेड़ लगाने होंगे। और जब उस पेड़ को लगाया जाएगा तो उसकी हाइट कम से कम 6 से 8 फीट होनी चाहिए, मतलब बड़ा पौधा लगाना पड़ेगा ताकि वो जल्दी तैयार हो जाए। फर्दर जियो टैगिंग भी की जाएगी ताकि ये देखा जा सके 7 सालों तक एटलीस्ट कि उसकी अच्छे से केयर की जा रही है कि नहीं। ऐसा तो नहीं कि पेड़ लगाया और पेड़ सूख गया, फिर क्या मतलब निकला, ये भी प्रावधान रखा गया है। अगर कोई ऐसा व्यक्ति है जिसने पेड़ काटा है बट वो प्लांट नहीं करना चाहता, लाइक आपके पास ऑप्शन है, आपने एक हेरिटेज ट्री काटा है तो 50 लगा दीजिए अगर वो 50 साल का है तो। अगर आप नहीं लगा सकते तो आप पैसा दे दीजिए, मतलब मॉनेटरी कंपनसेशन भी आप दे सकते हो। जो संशोधन किया जाएगा उसके मुताबिक ट्री अथॉरिटी बनाने का भी प्रावधान है, जो पेड़ों को बचाएंगे, हर 5 साल में एक बार पेड़ों की गिनती करेंगे और ये भी बताएंगे कि कितने हेरिटेज ट्री हैं उस एरिया में। ट्री अथॉरिटी को यह भी काम दिया जाएगा कि वो ट्री कवर अर्बन एरिया में बढ़ाएं और जो एग्जिस्ट करते हैं उनको प्रोटेक्ट करें। अगर किसी भी जगह पे 200 पेड़ काटे जाने हैं जिनकी उम्र 5 साल या उससे अधिक है, तो स्टेट ट्री, ट्री अथॉरिटी से उन्हें अनुमति लेनी होगी। ये डायरेक्शन भी इशू कर सकते हैं, एक ट्री सेस भी लगा सकते हैं। अगर किसी व्यक्ति ने बिना अनुमति के हेरिटेज ट्री को काटा है तो उसे 1 लाख रुपए तक का जुर्माना भी देना पड़ सकता है। आर्टिकल है वो पायरोस्त्रिया लाल जी के बारे में है। है क्या ये पायरोस्त्रिया लाल जी? 15 मीटर लंबा एक पेड़ है जो कॉफी फैमिली के जीनस से बिलोंग करता है। अभी हाल ही में डिस्कवर किया गया है। कुछ ऐसा दिखता है, देखिए काफी लंबा सा ये 15 मीटर लंबाई का लगभग ये पेड़ है। कहां मिला है ये जरूरी सवाल है। मिला है अंडमान आइलैंड्स में, ये आपको जरूर से याद रखना है। किसे मिला? इंडिया और फिलीपींस के रिसर्चर्स वहां पर अपनी खोज के लिए गए थे, उसी दौरान उनका सामना इस पेड़ से हो गया। पायरोस्त्रिया लाल जी ये एक नई स्पीसीज है पायरोस्त्रिया जीनस की, जिसे for the first time India में रिकॉर्ड किया गया है। मैं आपको बता दूं कि पायरोस्त्रिया फैमिली के पौधे इंडिया में नहीं मिलते। ये पेड़ सामान्यतः मेडागास्कर में पाए जाते हैं और रेयर हैं। दैट्स वाई आईयूसीएन के रेड लिस्ट में इन्हें क्रिटिकली इंडेंजर्ड की कैटेगरी में रखा गया है। मतलब अगर ये भारत में मिले हैं तो इंपॉर्टेंट हैं और आपको पता होना चाहिए। बात करते हैं पायरोस्त्रिया लाल जी के फिजिकल फीचर्स के बारे में। इसके जो पेड़ होते हैं उनका स्टेम काफी लंबा होता है और ट्रंक पे व्हाइट कोटिंग आपको दिख सकती है। ये पेड़ आप देख पा रहे हैं, यही इसका फिजिकल फीचर है। फर्दर ये अपनी फैमिली के बाकी पेड़ों से इस लिहाज से अलग हो जाता है बिकॉज इसमें आपको 8 से 12 फूलों का एक छतरी नुमा गुच्छा दिख जाएगा और ये फीचर इसे बाकी जो पौधे हैं इस फैमिली के उनसे अलग कर देता है। इसके जो फ्रूट ड्रूप्स होते हैं, मतलब ऐसे फ्रूट जिसमें केवल एक सिंगल सीड होता है, उनका शेप ओबोवाइड होता है, यानी कि एग के शेप का होता है या सब ग्लोबोज हो सकता है। जैसे ग्लोब का जो हमारा शेप होता है उससे थोड़ा सा डिफरेंट।
ये ग्रीन, येलो या फिर व्हाइट कलर का हो सकता है और जब ये मेच्योर होते हैं तो ब्राउन दिखने लगते हैं। तो ये तो फिजिकल फीचर की बात हो गई। नाम देखिए इसका रखा गया है पायरोस्ट्रिया लालजी, लालजी सिंह के नाम पर। ये ज्वाइंट डायरेक्टर रहे हैं Andaman and Nicobar regional centre के बोटेनिकल सर्वे ऑफ इंडिया के लिए, तो उन्हीं के नाम पर इसे ये नाम दिया गया। ये पेड़ हमें कहां मिला है ये तो मैंने आपको बता दिया कि अंडमान आइलैंड पे मिला है। अंडमान आइलैंड पे कहां मिला है? साउथ अंडमान का जो वंदूर फॉरेस्ट है वहां पर ये मिला है। देखिए ये अंडमान आइलैंड है, ये है इसका सदर्न पार्ट, और सदर्न पार्ट को थोड़ा यहाँ पे जूम किया गया है, ये है सदर्न अंडमान और यहां पर है वंडूर फॉरेस्ट। तो यहीं पर ये पेड़ हमें मिला है। कुछ और भी प्लेस हैं जहां पर ये मिल सकते हैं। दो हजार तिरूर फॉरेस्ट जो कि जारवा रिजर्व फॉरेस्ट के पास में है, और चिड़िया टापू या मुंडा पहाड़ फॉरेस्ट। ठीक है, देखिए रिसर्चर्स ने इसी दौरान पोकवीड स्पीसीज की एक नई स्पीसीज को भी खोजा। उन्होंने सोचा कि जब खोजबीन चल रही है तो इकट्ठा खोज लेते हैं ताकि बच्चे Prelim बूस्टर पढ़ते दौरान एक ही बार में पढ़ लें। इसे उन्होंने नाम दिया रिविनिया एंडमेनेसिस। अभी पोकवीड होता क्या है? देखिए पोकवीड नॉर्थ अमेरिका में पाया जाने वाला एक प्लांट है जिसकी स्टेम्स लाल कलर की होती हैं, स्पाइक्स क्रीम कलर के फ्लावर में आपको दिखेंगी और पर्पल बेरीज दिखेंगी। जैसे ये रेड कलर की इसकी स्टेम्स होती हैं, ये देखिए क्रीम कलर का है और पर्पल कलर की ये बेरीज इसमें लगती हैं। ये जो डिस्कवरी है नई स्पीसीज की, ये फॉर द फर्स्ट टाइम जो फैमिली पेस्टिवेरेसिया है उससे पहली बार यहाँ अंडमान निकोबार आइलैंड में मिला है। तो एक और स्पीसीज यहाँ पे मिल गई। अब आप सोच रहे होंगे कि ये पायरोस्ट्रिया लालजी कॉफी की एक स्पीसीज है, हम इसको पढ़ क्यों रहे हैं? क्या सच में यूपीएससी ऐसे प्रश्न पूछती है? तो जवाब है हाँ, यूपीएससी ऐसे प्रश्न पूछती है। देखिए 2016 के यूपीएससी Prelims ने, यूपीएससी ने यह क्वेश्चन पूछा था Prelims में कि साइंटिस्ट ने अभी हाल ही में एक नया और विशेष प्रकार का बनाना प्लांट खोजा है जिसकी हाइट 11 मीटर के आसपास है और ऑरेंज कलर के फ्रूट पल्प इसमें निकलते हैं। इसे कहां खोजा गया है? यही सवाल आपसे पूछा गया था। ऑप्शंस थे Andaman island, Anaimalai forest, Maikal hills या tropical rain forest of north east. जवाब गेस करिए आप अगर करना चाहते हैं तो। मैं आपको बता दूं इसका जवाब वही है जो है पायरोस्ट्रिया लाल जी का, यानी कि अंडमान आइलैंड। तो आप बिल्कुल आश्वस्त रहिए कि इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं और आपको इसके लिए तैयार भी रहना होगा। तो जवाब ए है। ठीक है, हमारा नेक्स्ट आर्टिकल ऑपरेशन ओलिविया के बारे में है। हाल ही में इंडियन कोस्ट गार्ड ने ऑपरेशन ओलिविया शुरू किया है ऑलिव रिडले टर्टल को बचाने के लिए। कोई नया इनिशिएटिव नहीं है, पहली बार इंडियन कोस्ट गार्ड के द्वारा इस इनिशिएटिव को, इस ऑपरेशन को 1980 के दशक में शुरू किया गया था। पर्पस बिल्कुल साफ है, हमें ऑलिव रिडले टर्टल को बचाना है। जो उड़ीसा का कोस्ट का रीजन है, नवंबर से दिसंबर के महीने में वहां पर आते हैं ऑलिव रिडले टर्टल, तो उन्हें हमें बचाने का काम करना है। इंडिया के जो कोस्ट गार्ड हैं वो इस पूरे ऑपरेशन को एग्जीक्यूट करते हैं। इसके लिए वो राउंड द क्लॉक सर्विलांस करते हैं। इंडियन कोस्ट गार्ड के पास जो फास्ट पेट्रोल वेसल्स हैं, इंटरसेप्टर क्राफ्ट हैं, डॉर्नियर एयरक्राफ्ट हैं, उन सभी का इस्तेमाल इसमें किया जाता है। बात अगर ऑलिव रिडले टर्टल की करें तो ये दुनिया के सबसे छोटे और सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाले टर्टल्स हैं।
ये टर्टल कार्निवोर्स होते हैं। इनके कवच का जो रंग होता है वो ऑलिव होता है, इसीलिए इन्हें नाम दिया गया है olive ridley turtle. Olive colour कैसा होता है? ये जो बैकग्राउंड में स्लाइड का कलर है ये ऑलिव कलर है। मैंने जानबूझ के ये कलर लगाया है ताकि आप समझ जाएं कि ऑलिव कलर कैसा होता है। यहां पर देखिए टर्टल का कलर भी लगभग इससे मिलता जुलता है। आप समझ गए होंगे इसका नाम ऐसा क्यों है। ये थाउजेंड्स ऑफ किलोमीटर माइग्रेट करते हैं पूरे साल में फीडिंग के लिए, मेटिंग के लिए, और एक यूनिक मास नेस्टिंग के लिए जाने जाते हैं। इकट्ठा जाके रहते हैं जिसे अरीबाडा कहा जाता है। यहाँ पे थाउजेंड्स ऑफ फीमेल्स एक साथ आती हैं और अंडे देती हैं। हैबिटेट इनका वार्म वाटर्स है, पैसिफिक, अटलांटिक और इंडियन ओशियन का। गहिरमाथा मरीन सेंचुरी जो उड़ीसा में है वो दुनिया का सबसे बड़ा रॉकरी है सी टर्टल्स के लिए। रॉकरी का मतलब जहां पे इकट्ठा आके कोई भी जीव रहता है। आईयूसीएन रेड लिस्ट में इन्हें वल्नरेबल रखा गया है साइट्स के अपेंडिक्स 1 में और wild life protection act of 1972 के शेड्यूल 1 में। बाकी इनिशिएटिव्स जो इनको बचाने के लिए हैं, इनकी एक्सीडेंटल किलिंग ना हो इसे रोकने के लिए उड़ीसा की सरकार ने यह मैंडेटरी कर दिया है कि जितने भी ट्रॉलर्स हैं उनमें एक टेड लगाया जाएगा, टर्टल एक्सक्लूडर डिवाइस। ट्रॉलर्स के पीछे एक जाल होता है जो मछलियों को इकट्ठा करता चला जाता है। जब उसमें मछलियां अटकती हैं तो साथ में टर्टल्स भी अटक जाते हैं। वैसे तो ये किसी के काम के नहीं होते, बट ये मर जाते हैं। तो जो ट्रॉलर्स के पीछे जाल लगाए जाते हैं उनमें एक विंडो होनी चाहिए जिसमें अगर कछुआ फंस जाए तो वो इस विंडो से निकल सके, जैसा कि आप इमेज में देख सकते हैं। हालांकि मछलियां इससे नहीं निकल पाएंगी, लेकिन ये टर्टल्स के लिए एक एग्जिट कवर की तरह काम करेगा। तो इसके जरिए भी हम ऑलिव रिडले टर्टल को बचाने की कोशिश कर रहे हैं। देखिए 2015 के प्रीलिम्स में यह प्रश्न पूछा गया था कि इंडिया का नेशनल एक्वेटिक एनिमल क्या है। उन्होंने ऑप्शन में ऑलिव रिडले टर्टल को भी दिया था, हालांकि यह गलत था। जो सही जवाब है that is Gangetic dolphin. Gangetic dolphin is the correct answer. ठीक है, हमारा नेक्स्ट आर्टिकल रोजवुड यानी कि सीसम के पेड़ के बारे में है। काफी ज्यादा डिमांड है इंटरनेशनल मार्केट में सीसम के पेड़ को लेकर। इंस्ट्रूमेंट्स बनाए जाते हैं, फर्नीचर्स बनाए जाते हैं, इसीलिए इलीगल तरीके से इन्हें काटा जाता है। साइंटिफिक नेम है डेलबर्जिया लेटिफोलिया। याद ना रहे तो समस्या की बात नहीं है। देखिए ये आपको डेसिडुअस ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल फॉरेस्ट में मिलेंगे जहां पर सॉइल में काफी ज्यादा नमी हो। ये 3000 से 1000 मीटर जो समंदर की ऊंचाई है वहां तक आपको मिल जाएंगे। ये इंडिया, नेपाल, बांग्लादेश, म्यांमार, जावा और इंडोनेशिया में मिलते हैं। इंडियन रोजवुड को सीसम कहा जाता है। फीचर्स की बात करें तो ये 40 मीटर तक लंबे हो सकते हैं। इनका कलर जो लाल कलर का होता है और एक अच्छी खुशबू होती है, इसीलिए इसका ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है। म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स बनाए जाते हैं, फर्नीचर, फ्लोरिंग, प्लाईवुड, कार्विंग और मोल्डिंग की जाती है। म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स में ज्यादातर इससे गिटार बनाया जाता है। कंजर्वेशन एफर्ट्स की बात करें तो इसे 1927 के इंडियन फॉरेस्ट एक्ट के तहत प्रोटेक्ट किया गया है। सीसम के पेड़ के लॉग को काटना और एक्सपोर्ट करना बैन है। Kerala restriction on cutting and destruction of valuable trees rules 1974 भी ये कहता है कि 2.5 मीटर से अगर कोई सीसम का पेड़ रोजवुड छोटा है तो आप उसे काट नहीं सकते।
प्रोटेक्शन स्टेटस की बात करें तो वल्नरेबल है आईयूसीएन की रेड लिस्ट में और साइट्स के अपेंडिक्स 2 में है। ठीक है, थ्रेट की बात करें तो चूंकि कमर्शियल वैल्यू बहुत ज्यादा है तो ज्यादा काट दिया जाता है, और डिफॉरेस्टेशन हो रहा है तो सारे पेड़ कट रहे हैं तो ये भी कट रहे हैं। हमारा next article UN high level dialogue on desertification, land degradation और ड्रॉट के बारे में है। हमारे प्राइम मिनिस्टर जो हैं उन्होंने कीनोट एड्रेस दिया है अभी यूनाइटेड नेशंस के high level dialogue on desertification, land degradation and drought में। जो डायलॉग है इसे ऑर्गेनाइज किया गया था यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली के प्रेसिडेंट के द्वारा। इस पूरे डायलॉग का फोकस क्या था, ऑब्जेक्टिव क्या था? फोकस ये था कि पूरी दुनिया में जो कम्युनिटी है उसका अटेंशन लैंड इशू के ऊपर लाया जाए। लैंड जो सूखती चली जा रही है पानी की कमी की वजह से या फिर पौधों के कट जाने की वजह से, हमें उसे रोकना होगा। इसके लिए पॉलिटिकल will required होगी ताकि हम लैंड सॉल्यूशंस क्रिएट करके उसे इंप्लीमेंट कर सकें। कोविड नाइनटीन एडाप्टेशन और रिकवरी स्ट्रेटजीज में भी हमें इसे शामिल करना होगा ताकि हम एक साथ मिलकर इसके लिए भी काम कर सकें। जो डायलॉग है ये इनकरेज करता है सभी मेंबर स्टेट्स को कि वो ऐसे सॉल्यूशंस को अडॉप्ट और इंप्लीमेंट करें जिससे हम लैंड डिग्रेडेशन न्यूट्रलिटी टारगेट को अचीव कर सकें। लैंड डिग्रेडेशन न्यूट्रलिटी टारगेट का मतलब ये है कि अगर ह्यूमन एक्टिविटी की वजह से जो लैंड है वो डिग्रेड हुआ है तो हम उतनी लैंड को जो पहले डिग्रेडेड था इनरिच कर लें। फर्दर नेशनल ड्रॉट प्लान के अकॉर्डिंग भी काम किया जाएगा। इंडिया के जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने सितंबर 2019 में जो फोर्टीन्थ सेशन हुआ था कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी यानी कि सीओपी का, United Nations Convention to Combat Desertification यानी कि यूएनसीसीडी का, उसे भी प्रिसाइड किया था। इस प्रकार से उन्होंने एक ओपनिंग सेगमेंट का डायलॉग दिया, जो चूंकि ये जो पूरा डायलॉग है वो यूएनसीसीडी का ही पार्ट है। यूएनसीसीडी की अगर हम बात करें, United Nations Convention to Combat Desertification, इस यूएनसीसीडी को स्टैब्लिश किया गया था 1994 में। ध्यान दीजिएगा कि ये एकमात्र लीगली बाइंडिंग इंटरनेशनल एग्रीमेंट है जो कि लैंड मैनेजमेंट के डेवलपमेंट और सस्टेनेबल यूज से रिलेटेड है, एकमात्र है। ध्यान दीजिएगा, बाइंडिंग है, एकमात्र कन्वेंशन है जो कि रियो कॉन्फ्रेंस के दौरान जो एजेंडा 21 तैयार किया गया था उससे निकला है। एजेंडा 21 1992 में जब अर्थ समिट हुई थी रियो में, उसके दौरान ये एजेंडा तैयार किया गया था। 21 का मतलब यहाँ पे ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी है। एजेंडा 21 एक्चुअली में कॉम्प्रिहेंसिव प्लान ऑफ एक्शन हुआ करता था, ठीक है। उसी के तहत ये एकमात्र कन्वेंशन है जो एग्जिस्टेंस में आया। अब कॉप 14 जो यूएनसीसीडी का है उसके 14 सेशन की बात करते हैं। फॉर द फर्स्ट टाइम ये जो यूएनसीसीडी का सेशन है इसे प्रिसाइड किया गया इंडिया के द्वारा ग्रेटर नोएडा में 2019 में। कॉन्फ्रेंस की थीम थी रिस्टोर लैंड सस्टेन फ्यूचर। इस दौरान एक डिक्लेरेशन भी जारी हुई थी, काफी न्यूज में आई थी उस समय 2019 में, नाम था दिल्ली डिक्लेरेशन।
दिल्ली डिक्लेरेशन में बात की गई थी कि हम बेटर एक्सेस करेंगे लैंड का, एम्फेसाइज करेंगे जेंडर सेंसिटिविटी और ट्रांसफॉर्मेटिव प्रोजेक्ट्स के लिए। ये सारी बातें हमने यहाँ पे की। ध्यान दीजिएगा कि जो बेटर लैंड यूज है वो हमारे 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स में से भी एक है। 15वें नंबर पर है लाइफ ऑन लैंड, यहाँ पे हमें लैंड को भी बचाना होता है, तो ये इसका भी हिस्सा है। रेफरेंस क्वेश्चन देखते हैं, क्या ऐसे क्वेश्चन कुछ पूछे गए हैं। United Nations Convention to Combat Desertification यानी कि यूएनसीसीडी पर यूपीएससी ने 2016 के प्रीलिम्स में क्वेश्चन पूछा था। तीन स्टेटमेंट दिए गए थे। पहला तो ये कि ये एम करता है कि प्रमोट करे effective action, innovative national programmes और सपोर्टिव इंटरनेशनल पार्टनरशिप के माध्यम से। दूसरा ये था कि इसका स्पेशल फोकस होता है South Asia, North Africa region पे, और इसका जो सेक्रेटेरिएट है वो फैसिलिटेट करता है major portion of financial resources को दीज रीजन्स के लिए, ठीक है। और तीसरा है कि ये कमिटेड है बॉटम अप अप्रोच में, ये एनकरेज करता है पार्टिसिपेशन लोकल लोगों का डेजर्टिफिकेशन को कॉम्बैट करने के लिए। बताइए कौन सा स्टेटमेंट सही है, कौन सा गलत, जवाब बताइए, अंदाजा लगाइए। लगा लिया तो ठीक है, नहीं लगा पाए तो कोई बात नहीं। इसका सही जवाब 1 एंड 3 है। ये जो दूसरा स्टेटमेंट है ये गलत है। पहली बात तो ये साउथ एशिया पे फोकस नहीं करता, और दूसरा सेक्रेटेरिएट का काम ये नहीं है कि वो फंड्स के एलोकेशन पर ध्यान दे। तो सी इसका आंसर होगा, ठीक है, 1 एंड 3 ओनली। एजेंडा 21 पे भी यूपीएससी ने 2000 प्रीलिम्स के, अ, 16 के ही प्रीलिम्स में पूछा था। ये पूछा गया था कि स्टेटमेंट है दो, आपको बताना है। एजेंडा 21 एक ग्लोबल एक्शन प्लान है सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए, और दूसरा ये ओरिजिनेट हुआ World Summit on Sustainable Development held in Johannesburg in 2002। आपको पता है अभी हमारी बात हो रही थी कि एजेंडा 21 अर्थ समिट में आया था 1992 में, तो ये तो गलत हो गया ना। सही जवाब क्या होगा? 1 ओनली, ये इसका सही जवाब है। तो ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं यूपीएससी के द्वारा, ऐसे टॉपिक्स पर आप तैयार रहें। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल भारी ताला शकस तपानी के बारे में है। थोड़ा अजीब नाम है बट इतना भी मुश्किल नहीं है। देखिए ट्वेंटियथ सेंचुरी के मिड में यानी कि 1950 के आसपास जो इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट है कोलकाता का, उन्होंने काफी एक्सटेंसिव स्टडी की थी येरापल्ली फॉर्मेशन में जो रॉक्स हैं, जो वर्तमान में तेलंगाना में है, वहां की रॉक्स की। वहां पे उन्हें कई सारे फॉसिल्स मिले थे। उन फॉसिल्स की स्टडी काफी लंबी समय से चल रही है। इसी स्टडी के दौरान हमें एक बहुत इंपॉर्टेंट फॉसिल मिला। वो जो फॉसिल हमें मिला है वही है भरीताला सकस तपानी का फॉसिल, जिसे स्टडी के दौरान अभी पाया गया है। हालांकि इसका फॉसिल 1950 के दौरान ही कलेक्ट किया गया था। स्टडी में जो स्पेसिमेन हमारे पास थे उन्हीं को स्टडी किया जा रहा था, तो हमारी निगाह गई एक कार्निवर्स रेप्टाइल के ऊपर जो आज से 240 मिलियन ईयर एगो रहा करता था। इसे नाम दिया गया है भरीताला सकस तपानी। ये एक रेप्टाइल की फैमिली से बिलोंग करता है जो अब एक्सटिंक्ट हो चुकी है। उस फैमिली का नाम है एरिथ्रोशकडाई। ये इस फैमिली को नाम दिया गया है। खैर ये ना याद ना रहे तो कोई दिक्कत की बात नहीं है।
देखिए, भारी ताला सकस तपानी, ये आपको बोलने में थोड़ा मुश्किल लग रहा होगा, बट सिंपल इसका मतलब है आप इस शब्द को चार हिस्सों में बांट दीजिए, भारी, ताला, सकस और तापानी। भारी का मतलब होता है ह्यूज, ताला का मतलब होता है सिर, मतलब एक बड़ा सिर होगा इसके पास। सकस का मतलब एक इजिप्शियन क्रोकोडाइल हेडेड डेटी से है। जैसे हमारे यहाँ भी हिंदू माइथोलॉजी में जो भगवान गणेश हैं उनका सिर जो है वो हाथी का है, तो वैसे ही इजिप्ट में भी एक गॉड है जिनका सिर क्रोकोडाइल का होता है, तो उन्हें सकस बुलाते हैं। तो उसी के नाम पे ये नाम रख दिया गया है भरी ताला सकस। अब तापानी का क्या मतलब है? तापानी एक्चुअली में नाम लिया गया है एक पैलियोन्टोलॉजिस्ट के नाम पर जिनका नाम है तपन रॉय चौधरी। इन्होंने काफी अच्छा काम किया था। पैलियोन्टोलॉजिस्ट वो लोग होते हैं जो अर्थ के ऊपर लाइफ की History को फॉसिल्स के माध्यम से स्टडी करते हैं, तो उन्होंने अच्छा कंट्रीब्यूट किया था, इसलिए उनका नाम भी जोड़ दिया गया। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि भरी ताला सकस तापानी ये नाम क्यों रखा गया है। फीचर्स की बात करें तो ये जो जीव है इसका बहुत बड़ा सिर था और बड़े-बड़े दांत थे। प्रोबेबली ये उस समय का बड़ा एक प्रीडेटर था जो छोटे-छोटे रेप्टाइल्स को मारता होगा। इसका साइज उस समय अंदाजा ये लग रहा है कि एक एडल्ट मेल जो लॉयन आज का है उतना हो रहा होगा, और संभवतः वो अपनी इकोसिस्टम में सबसे बड़ा प्रीडेटर भी रहा होगा। येरापल्ली फॉर्मेशन की बात करें, येरापल्ली फॉर्मेशन प्राणहिता और गोदावरी बेसिन जो है नदी का वहां पर है तेलंगाना में। ये रॉक्स हैं जो रेड मडस्टोन से बनी हुई हैं, ट्रियासिक पीरियड की हैं। ट्रियासिक पीरियड एक जियोलॉजिकल पीरियड है जो 50.6 मिलियन ईयर्स एगो हुआ करता था। तो ये सारी बातें भरी ताला सकस तापानी के बारे में हो गई। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल मैंग्रोव्स के बारे में है। उड़ीसा की सरकार ने प्रस्ताव रखा है कि वो मैंग्रोव्स और कशुआरिना, जो कि 17 ट्री स्पीसीज का एक जीनस है, कोस्टल बेल्ट में बेल्ट में उनके प्लांटेशन को इंक्रीज करेंगे। बात हमें लार्जली मैंग्रोव्स के बारे में करनी है। मैंग्रोव्स दुनिया भर में ट्रॉपिक्स और सब ट्रॉपिकल रीजन में मिलेंगे आपको, मतलब इक्वेटर से 30 डिग्री नॉर्थ और 30 डिग्री साउथ में। मैंग्रोव्स एक प्रकार की झाड़ियां होती हैं या छोटे पेड़ होते हैं जो कोस्ट पर समंदर के किनारे सलाइन या फिर ब्रैकिस वाटर में आपको उगते हुए दिखेंगे। मैंग्रोव्स साल्ट टॉलरेंट पेड़ होते हैं। जो भी पौधे साल्ट के कंटेंट को टॉलरेट कर सकते हैं उन्हें हेलोफाइट्स कहा जाता है। इस लिहाज से आप मैंग्रोव्स को भी हेलोफाइट बोल सकते हैं। ये हार्श कोस्टल कंडीशंस को बेयर कर सकते हैं। अब चूंकि देखिए ब्रैकिस वाटर में या सलाइन वाटर में रहेंगे तो नमक तो पिएंगे ना, तो नमक को सहने की क्षमता इनके पास होनी चाहिए। ऐसा भी नहीं है कि सारा का सारा नमक ये पी ही लेते हैं। इनकी जड़ों के पास, तनों के पास एक कॉम्प्लेक्स साल्ट फिल्ट्रेशन सिस्टम होता है जिसके माध्यम से ये पानी में से नमक के कंटेंट को छान देते हैं, लेकिन फिर भी कुछ न कुछ नमक तो इन्हें मिल ही जाता है। फर्दर इनके पास एक कॉम्प्लेक्स रूट सिस्टम होता है
जिसके माध्यम से ये जो साल्ट है उसे आसानी से निकाल भी पाते हैं। देखिए, साल्ट को बाहर करने का इनका बड़ा अच्छा सा तरीका होता है। इनके पास ब्लैडर्स होते हैं पत्तियों में, जिनके माध्यम से ये साल्ट कंटेंट को पत्तियों के ऊपरी परत पे जमा करते हैं और फिर पत्तियां खुद को चटका देती हैं और सारा नमक झड़ के गिर जाता है। कई बार ऐसा होता है कि इन पत्तियों के लिए संभव नहीं होता कि वो उस नमक को गिरा सकें, तो वो पत्तियां और ज्यादा नमक को सोखने लगती हैं और जब वो बहुत सारे नमक को सोख लेती हैं तो खुद को गिरा देती हैं। ऐसी पत्तियों को सैक्रिफिशियल लीव्स या बलिदान देने वाली पत्तियां कहा जाता है। इनके पास ब्लाइंड रूट्स होते हैं। चूंकि ये मड में होते हैं, कीचड़ में होते हैं, वहां पर जड़ों को ऑक्सीजन नहीं मिल पाती, तो ऑक्सीजन को लेने के लिए इन्हें उस मड के ऊपर आना होता है और यहां पर इन ब्लाइंड रूट्स का इस्तेमाल करती हैं ये पत्तियां, जिन्हें एरियल रूट भी कहा जाता है। ये एनारोबिक सॉइल में इन्हें सांस लेने में मददगार साबित होते हैं। कुछ ऐसे ये रूट्स पेड़ों की जड़ों में से होते हुए मड के ऊपर आ जाते हैं और फिर ये पेड़ों के रेस्पिरेशन में उनकी मदद करते हैं। फर्दर इनके जो बीज होते हैं उनके पास भी एक विशेष क्वालिटी होती है। देखिए, अगर बहुत सलाइन वाटर में इनके बीज गिर जाएंगे तो वो सड़ जाएंगे, इमर्ज नहीं हो पाएंगे। फर्दर अगर ये मड में गिर गए तो जर्मिनेट नहीं हो पाएंगे बिकॉज कंडीशंस हार्श होती हैं। ये पेड़ अपने बीजों को पेड़ में ही जर्मिनेट करवा देते हैं और जब वो बीज जमीन पर गिरता है तो उसमें ऑलरेडी जड़ होती है, बस उसे जमीन की मिट्टी की जरूरत होती है और उसके बाद वो आसानी से उग आता है। जैसे इस स्थिति में जो उनके फ्रूट्स हैं वो निकलेंगे, उसके बाद उस फ्रूट में ऑलरेडी बीजों में जड़ आ जाएंगे और उसके बाद ये जमीन पर गिरेंगे जर्मिनेट होने के बाद, तो इनके लिए उस हार्श कंडीशन में उगना आसान होता है और इसे कहा जाता है विविपैरिटी। इनके इस नेचर को विविपैरिटी कहा जाता है। मैंग्रोव्स के पास विशेष प्रकार के जड़ भी होते हैं ताकि वो उस हार्श कंडीशन में खुद को मैनेज कर सके। कई तरीके के रूट्स होते हैं जिसमें से एक है प्रॉप रूट्स। जो प्रॉप रूट्स होते हैं वो कुछ ऐसे होते हैं, देखिए, चूंकि एक रूट जो होगा वो पानी में इनको स्टैंड करने में नहीं मदद कर पाएगा और ये लहरों को बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे, तो उन्हें एक से ज्यादा जड़ों की आवश्यकता होती है ताकि ये आसानी से होल्ड कर सके। प्रॉप रूट्स को आप जो कुछ बहुत लंबे तने वाले फसलें होती हैं उनमें भी देख सकते हैं, लाइक ज्वार और बाजरा, वहां पर भी प्रॉप रूट्स होते हैं क्योंकि फसलें बहुत लंबी होती हैं, केवल एक रूट उनको नहीं संभाल पाएगी, इसलिए एक से अधिक रूट्स की आवश्यकता पड़ती है। इसे कहा जाता है प्रॉप रूट। और दूसरा होता है स्टिल्ट रूट। स्टिल्ट रूट में पेड़ के तनों में से कुछ जड़ें निकलकर जमीन पर आ जाती हैं और वो उस पेड़ को सपोर्ट दे देती हैं। जब लहरें इन पेड़ों से टकराती हैं तो ये जड़ें उन्हें सहारा देती हैं। एक अकेली जड़ उन लहरों में इन पेड़ों को नहीं संभाल पाएगी। फर्दर उनके पास एक और रूट होता है, that is air root. Air root में जो जड़ें होती हैं वो पेड़ों से निकलकर साइड में उसे सपोर्ट देने लगती हैं, ये काफी दूर तक फैल जाती हैं। इन्हें एयर रूट या एरियल रूट कहा जाता है। तो आपने समझा कि विशेष प्रकार की जड़ें मैंग्रोव्स को मदद करती हैं उन्हें खड़े रहने में या फिर जो हार्श कंडीशंस हैं उन्हें बियर करने में। मैंग्रोव्स इंडिया में कई सारी जगहों पे पाए जाते हैं, like Sundarban groves, Mahanadi mangroves, Krishna Godavari mangroves, mangroves Gujarat के, Ratnagiri mangroves, Goa, Kaveri deltaic, Andaman and Nicobar mangroves. Mangroves कई तरीके से फायदेमंद होते हैं।
जहां पर मड होता है, सेडिमेंट होता है, लहरें वहां और सेडिमेंट लेकर आती हैं। मैंग्रोव्स की जड़ें उन सेडिमेंट्स को रोक देती हैं। सेडिमेंट वहां जमा हो जाता है तो थोड़ा वहां पर एक ऐसा एटमॉस्फेयर क्रिएट हो जाता है जहां पर मछलियां ब्रीड कर सकती हैं। ये मॉडरेट लेवल पे जो मानसूनल टाइडल फ्लो होता है उससे जो मिट्टियां बह के चली जाती हैं उसे भी रोक के रखते हैं। तो कोस्टल रीजन में सॉइल इरेजन को रोकने का काम करते हैं। सुनामी, हरिकेन्स या फ्लड्स आते हैं तो वो उसे भी रोकते हैं। ये पेड़ टूटते नहीं हैं, बड़ी बड़ी लहरों को सहने की क्षमता रखते हैं और ये न्यूट्रिएंट की नेचुरल रिसाइकलिंग में भी मददगार साबित होते हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल स्टाइगाक्टस केरलेंसिस के बारे में है। टार्डिग्रेड की नई प्रजाति है, केरला में मिली है, इसलिए तो नाम रखा गया है केरलेंसिस। वडाकरा जगह है वहां पे, वहीं पे मिली है और लेटेस्ट स्पीसीज है जो हमें मिली है टार्डिग्रेड की। जीनस स्टाइगाकस से बिलोंग करती है। आठवीं स्पीसीज है वैसे इस जीनस की है। बहुत छोटा साइज होता है टार्डिग्रेड्स का, इतना छोटा कि आप नॉर्मल आंखों से तो डेफिनेटली नहीं देख सकते, आपको माइक्रोस्कोप भी बहुत हाई क्वालिटी का चाहिए होगा। इंपॉर्टेंट इसलिए है because taxonomy में यानी कि क्लासिफिकेशन में इंडियन वाटर्स में पाया जाने वाला पहला मरीन टार्डिग्रेड इसे बताया गया है, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है थोड़ा सा। जो डिस्कवरी है इसे एक स्टडी के दौरान पाया गया। Ministry of Earth Sciences, National Centre for Earth Sciences की जो स्टडी है, जो इकोलॉजी और डाइवर्सिटी के ऊपर चल रही थी केरला के हैबिटेट में, वहां पर हमें इसी स्टडी के दौरान ये मिला। बात टार्डिग्रेड की करें तो बड़े सख्त जीव होते हैं, छोटे होते हैं, हाई एंड माइक्रोस्कोप की आवश्यकता पड़ेगी इनको देखने के लिए। इन्हें वाटर बियर्स या मॉस पिगलेट भी कहा जाता है। ऐसे दिखते हैं ये कुछ, इसीलिए इन्हें कई बार वाटर बियर्स, कई बार मॉस पिगलेट ये नाम दे दिया जाता है। ये हार्डेस्ट एनिमल है, बहुत छोटे साइज के होते हैं, बहुत टफ है और ऐसा नहीं है कि इनको देखने के लिए आपको मंगल ग्रह पे जाना पड़ेगा, ये हर जगह होते हैं। आपके घर के पड़ोस में जो नाली होगी ना, वहां पर भी होंगे ये, बस आपको देखने के लिए इक्विपमेंट चाहिए होगा। ये हिमालय की ऊंचाई से लेकर समंदर की गहराई तक मिलेंगे। कितने सख्त होते हैं इस बात का अंदाजा ऐसे लग सकता है कि इन्होंने धरती के पांच मास एक्सटिंक्शन झेले हैं और अभी भी हैं। You can understand. ये खुद को बचाने के लिए एक बहुत अजीब सा तरीका अपनाते हैं। जब इन्हें ऐसा लगता है कि सिचुएशन इनके लायक नहीं है कि ये जिंदा रह सकें, तो ये जो मैकेनिज्म अपनाते हैं उसे कहा जाता है क्रिप्टोबायोसिस। इसमें अपने शरीर की सारी एक्टिविटीज को सस्पेंड कर देते हैं और ऐसे पड़ जाते हैं जैसे मर गए हों। मतलब इनकी बॉडी किसी भी प्रकार की किसी एनर्जी को यूज नहीं करती और ऐसे ये 35-36 सालों तक रह सकते हैं। जब इन्हें ऐसा लगता है कि सिचुएशन इनके लायक है तो ये वापस से जाके अपनी एक्टिविटी में लग जाते हैं। हम इन पर रिसर्च कर रहे हैं, अगर इनके बारे में हमें अच्छे से पता चल सके और हम कुछ ऐसा इंसानों के साथ भी कर सकें तो फिर क्या बात है। कुछ टार्डिग्रेड की जो प्रजातियां हैं वो एक्सट्रीम टेम्परेचर सह सकती हैं, एक्सट्रीम प्रेशर, रेडिएशन और डिहाइड्रेशन ये फेस कर सकते हैं, इसीलिए ये मरते नहीं हैं और बहुत लंबे समय तक जिंदा रहते हैं। Next article black soft shell turtle के बारे में है।
हयाग्रीवा माधव टेम्पल कमेटी, ये टेम्पल देखिए आसाम में है, उन्होंने एमओयू साइन किया है टर्टल सर्वाइवल अलायंस इंडिया के साथ, हेल्प अर्थ के साथ और आसाम फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के साथ। ये एमओयू किस बारे में है? ताकि वो ब्लैक सॉफ्ट सेल टर्टल्स को बचा सकें, कंजर्व कर सकें। एक बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव लिया गया है इस टेम्पल कमेटी के द्वारा। बात करते हैं ब्लैक सॉफ्ट सेल टर्टल के बारे में। इसका साइंटिफिक नाम है निल्सोनिया निग्रिकन्स। याद ना रहे तो कोई समस्या की बात नहीं है। फीचर्स की अगर आप बात करें तो ये मोरलेस आपको जो Indian peacock soft shell turtle है बिल्कुल वैसा ही मिलता जुलता दिखेगा। ये है Indian peacock soft shell turtle, ऐसा ही बिल्कुल दिखता है ये black soft shell turtle. Obviously इसका कलर ब्लैक होता है। इसे इंडेंजर्ड कैटेगरी में रखा गया है। हम बात कर रहे हैं Indian peacock soft shell turtle की। इसे इंडेंजर्ड कैटेगरी में रखा गया है आईयूसीएन की रेड लिस्ट में, और ये ब्लैक सॉफ्ट सेल टर्टल इससे मिलता जुलता दिखेगा आपको। अब बात करते हैं ब्लैक सॉफ्ट सेल टर्टल के बारे में। इसका हैबिटेट, ये एक फ्रेश वाटर स्पीसीज है। देखिए भारत में 29 स्पीसीज हैं फ्रेश वाटर टर्टल्स की और टॉर्टोइज की, उनमें से एक ये भी है। ये नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया में जो टेम्पल्स के आसपास पॉन्ड्स पाए जाते हैं वहां पर मिल जाएंगे, बांग्लादेश में भी। फर्दर ये ब्रह्मपुत्रा नदी और उसकी जो ट्रिब्यूटरीज हैं उसके रेंज में भी मिल जाते हैं। इनका प्रोटेक्शन स्टेटस है क्रिटिकली इंडेंजर्ड, ये आपको याद रखना है। हम बात कर रहे हैं ब्लैक सॉफ्ट सेल टर्टल के बारे में। साइट्स के अपेंडिक्स 1 में है और surprisingly wild life protection act of 1972 में अभी तक इन्हें कोई भी लीगल प्रोटेक्शन नहीं दिया गया है। ये बात याद रखिएगा बिकॉज इस स्टेटमेंट का इस्तेमाल करके आपको ट्रिक किया जा सकता है। थ्रेट, टर्टल मीट को और उनके अंडों को खाने के लिए अक्सर इन्हें मार दिया जाता है। सिल्ट जहां पर होती है, जहां पर ये रहना पसंद करते हैं, उनको माइन कर लिया जाता है, या वेटलैंड और जो एरिया है वहां इंक्रोचमेंट की वजह से भी इनकी संख्या में गिरावट देखी जा रही है। इंडियन वाटर्स में सी टर्टल्स की बात करते हैं। मेजरली इंडियन वाटर्स में आपको 5 स्पीसीज मिलेंगी टर्टल्स की: olive ridley, green turtle, loggerhead, hawksbill और लेदरबैक। इनमें से जो 3 हैं जैसे ऑलिव रिडले, लेदरबैक और लॉगरहेड, ये तो वल्नरेबल हैं आईयूसीएन की रेड लिस्ट में। हॉक्सबिल टर्टल क्रिटिकली इंडेंजर्ड है और ग्रीन टर्टल इंडेंजर्ड है। Wild life protection act of 1972 इन सभी को शेड्यूल 1 में प्रोटेक्ट करता है। बात करते हैं हयाग्रीवा माधवा टेम्पल के बारे में। ये एक हिली लोकेशन में सिचुएटेड है आसाम के गुवाहाटी में। भगवान विष्णु को डेडिकेटेड टेम्पल है। सामान्यतया ये माना जाता है कि इसे कंस्ट्रक्ट किया गया था राजा रघुदेव नारायण जी के द्वारा 1583 में। हालांकि कुछ इतिहासकार ये भी मानते हैं कि इसे पाला रूलर्स के पीरियड में 10वीं से 12वीं शताब्दी के आसपास बनवाया गया रहा होगा। सिग्निफिकेंस की बात करें तो कई सारे बुद्धिस्ट फेथ के लोग भी इस जगह को पूजते हैं। उनका यह मानना है कि बुद्धा को यहां पर निर्वाण मिला था। तो कुल मिला के ये जो लोकेशन है ये हिंदूज एंड बुद्धिस्ट दोनों के लिए ही काफी प्योर है। देखिए, मिलता जुलता क्वेश्चन 2019 के प्रीलिम्स में पूछा गया था, जहां पर आपको कुछ जीवों के नाम दिए गए थे और आपसे पूछा गया था कि ये नेचुरली कहां पाए जाते हैं। Blue finned mahseer Kaveri river, Irrawaddy dolphin Chambal river, rusty spotted cat Eastern Ghat. कौन सा करेक्टली मैच्ड है ये आपसे पूछा गया था। लेट मी टेल यू कि 1 एंड 3 जो है वो करेक्टली मैच्ड है। मतलब इस प्रकार के प्रश्न पूछे जा सकते हैं, आपको तैयार रहना होगा। हमारा next article global assessment report on drought 2021 के बारे में है। अभी हाल ही में ये रिपोर्ट आई है। इस रिपोर्ट को रिलीज किया गया है UN office for disaster risk reduction के द्वारा। रिपोर्ट एक्सप्लोर करता है कि ड्रॉट का क्या प्रभाव पड़ रहा है, जो हमने एक Sendai framework for disaster risk reduction 2015 में तैयार किया गया था। दो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं हमारे। फर्दर ह्यूमन और इकोसिस्टम, हेल्थ और वेलबींग पर ड्रॉट किस प्रकार से प्रभाव डाल रहा है। की फाइंडिंग्स में मिला ये कि दुनिया में 700 मिलियन लोग 2030 तक ड्रॉट की वजह से अपनी घर, अपनी जगह को छोड़ने के लिए मजबूर हो जाएंगे। 2/3 जो दुनिया की पॉपुलेशन है वो 2025 तक पानी की कमी को फेस करने लगेगी। इंडिया के ऊपर इंपैक्ट की बात करें तो ड्रॉट की वजह से इंडिया की जीडीपी में 2 से 5% तक का लॉस होगा और जो डेक्कन का रीजन है वहां पर ड्रॉट की जो फ्रिक्वेंसी है वो सबसे ज्यादा रही है। ये सारी बातें निकल के आई। बात करते हैं United Nations Office for Disaster Risk Reduction के बारे में। यूएनआईएसडीआर 1999 में स्टैब्लिश किया गया था। ये international strategy for disaster reduction को इंप्लीमेंट करता है। हेडक्वार्टर्ड है स्विट्जरलैंड के जिनेवा में। काम बिल्कुल सिंपल है, दुनिया भर में डिजास्टर रिडक्शन एक्टिविटीज को कैसे सिनर्जाइज किया जाए और उसे कम करने की कोशिश की जाए। ये एक ऑर्गेनाइजेशनल यूनिट भी है यूएन सेक्रेटेरिएट की, जिसे लीड किया जाता है UN special representative of secretary general for disaster risk reduction के द्वारा। कल लैंड फॉर लाइफ अवार्ड के बारे में है। As we know UPSC award में ज्यादा इंटरेस्टेड नहीं होती, बट ये अवार्ड इंपॉर्टेंट है। मैं चाहता हूं कि आप इसके बारे में जानते रहें जनरल अवेयरनेस के पर्सपेक्टिव से भी। हाल ही में श्याम सुंदर ज्ञानी जी को, जो कि राजस्थान बेस्ड एक क्लाइमेट एक्टिविस्ट हैं, सीधे सीधे सोशोलॉजी के प्रोफेसर भी हैं, इन्हें अभी यूनाइटेड नेशंस का बहुत ही prestigious land for life award दिया गया है। इन्होंने एनवायरमेंटल कंजर्वेशन के लिए एक बहुत ही यूनिक सा कॉन्सेप्ट तैयार किया, that was familial forestry. Familial forestry के बारे में बता देता हूं, फिर अवार्ड पे बात करते हैं। फैमिलियल फॉरेस्ट्री में ये बोलते क्या थे लोगों से कि आप किसी एक पेड़ को अपनी फैमिली का हिस्सा मान लीजिए। इसका फायदा क्या होता है कि आप उस पेड़ से सेंटिमेंटली जुड़, जुड़ जाते हैं। आप उसे अपनी फैमिली का एक ग्रीन मेंबर मान लीजिए, तब आपको उस पेड़ की केयर करने के लिए एफर्ट नहीं लगाना पड़ेगा। लाइक like, हमारी फैमिली में कई बार बुजुर्ग सदस्य होते हैं, जैसे कि दादा दादी।
हमें पता है कि हमें उन्हें समय से पानी देना है, खाना देना है, उनकी दवाइयां देनी है, इस बात का ध्यान रखना है कि उन्होंने नहा लिया कि नहीं या उन्हें किसी और चीज की जरूरत तो नहीं। इसके लिए हमें एफर्ट नहीं करना पड़ता। हमें पता है कि वो हमारे परिवार के सदस्य हैं, ये हमारी जिम्मेदारी है, हमारी ड्यूटी है कि हम उनका ध्यान रखते रहें। वो हमारी दिनचर्या का हिस्सा बन जाता है। अगर हम किसी पेड़ को भी परिवार का सदस्य बना लें तो कंजर्वेशन में बहुत ज्यादा आसानी हो जाएगी। ये एक बहुत ही यूनिक कॉन्सेप्ट था जिसके लिए श्याम सुंदर ज्ञानी जी को ये अवार्ड दिया गया। इस अवार्ड को 2011 में लॉन्च किया गया था यूएनसीसीडी का जो कॉन्फ्रेंस था कॉप 10, जो रिपब्लिक ऑफ कोरिया में हुआ था, वहां पर। इसे हर दो साल में एक बार ऑर्गेनाइज किया जाता है United Nations Convention to Combat Desertification के द्वारा। इस अवार्ड को लैंड फॉर लाइफ अवार्ड नाम दिया गया है।
नेक्स्ट आर्टिकल पिग्मी हॉक के बारे में है। हाल ही में कैप्टिव ब्रेड पिग्मी हॉक को मानस नेशनल पार्क में रिलीज किया गया वेस्टर्न आसाम में। साइंटिफिक नेम है पॉर्क्यूला सिल्वानिया। देखिए, बहुत कम ऐसे मैमल्स होते हैं जो अपने लिए घर बनाते हैं। पिग्मी हॉग उनमें से एक है। ये बनाते हैं, ये अपना घोंसला बनाते हैं जिसमें एक छत भी होती है। ये एक इंडिकेटर स्पीसीज है। इंडिकेटर स्पीसीज होने का मतलब क्या है? ये जिस इकोसिस्टम में रह रहे हैं, अगर ये वहां हैं मतलब वो इकोसिस्टम बढ़िया है, और अगर कम हो रहे हैं मतलब उस इकोसिस्टम के साथ दिक्कतें हैं। ये ग्रासलैंड वाले रीजन में रहते हैं, अगर ये कम हो रहे हैं मतलब ग्रासलैंड खत्म हो रहा है। हैबिटेट की बात करें तो ये वेट ग्रासलैंड में रहना पसंद करते हैं। एक समय ऐसा था जब हिमालयन फुटहिल्स में ये उत्तर प्रदेश से लेकर आसाम तक फैले रहते थे, नेपाल के तराई एरिया को और बंगाल के दुआर्स को कवर करते हुए। लेकिन आज इनकी पॉपुलेशन आसाम के कुछ हिस्सों में ही बची है। प्रोटेक्शन स्टेटस इंडेंजर्ड है आईयूसीएन की रेड लिस्ट में, साइट्स के अपेंडिक्स 1 में है और wild life protection act of 1972 के शेड्यूल 1 में। कम हो रहे हैं ग्रासलैंड के खत्म होने की वजह से, डिग्रेड होने की वजह से, और इन्हें इलीगली मार भी दिया जाता है। देखिए, इससे संबंधित एक प्रश्न 2013 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। इनमें से कौन सा जीव इंडिया में नेचुरली पाया जाता है? Star tortoise, monitor lizard, pygmy hog और स्पाइडर मंकी। सही जवाब है ए, स्पाइडर मंकी को छोड़कर ये तीनों ही इंडिया में नेचुरली पाए जाते हैं। तो ऐसे प्रश्नों के लिए आप तैयार रहेंगे। आर्टिकल रामगढ़ विषधारी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में है। इसे राजस्थान का चौथा टाइगर रिजर्व बनाने की तैयारी चल रही है। इसे एनटीसीए यानी कि नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी की जो टेक्निकल कमेटी है उसने अपना अप्रूवल दे दिया है। ये राजस्थान में जो बूंदी डिस्ट्रिक्ट में बूंदी सिटी है वहां से 45 किलोमीटर के डिस्टेंस पर है। अगर आप बूंदी डिस्ट्रिक्ट को देखना चाहें तो ये देखिए, ये राजस्थान का मैप है और यहाँ पर है बूंदी। तो यहाँ से 45 किलोमीटर के डिस्टेंस है इस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की जो बनने वाला है नेशनल पार्क। इसे 1982 में स्टैब्लिश किया गया था, नोटिफाई किया गया था। इसका एरिया कितना है वैसे ये तो आपसे यूपीएससी नहीं पूछेगी।
बायोडाइवर्सिटी की बात करें तो यहाँ पर आपको कई सारे फ्लोरा मिलेंगे, पेड़ पौधे मिल जाएंगे लाइक धोक, खैर, सलार, खिरनी और कुछ मैंगो और बेर के पेड़ भी मिलेंगे। फौना में जीवों में बात करें तो leopard, sambar, wild boar, chinkara, sloth bear, Indian wolf, hyena, jackal, fox, deer, crocodile, ये सब आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। हमने बात की कि ये चौथा बनने वाला है टाइगर रिजर्व, तो बाकी के तीन कौन से हैं? रणथंभौर टाइगर रिजर्व जो कि सवाई माधोपुर में है पहला, दूसरा सरिस्का टाइगर रिजर्व अलवर में है और तीसरा मुकुंदरा हिल्स टाइगर रिजर्व कोटा में। कुछ और भी प्रोटेक्टेड एरियाज हैं राजस्थान में like desert national park Jaisalmer, Keoladeo national park Bharatpur, Sajjangarh wildlife sanctuary Udaipur और नेशनल चंबल सेंचुरी, ये आपको ट्राई जंक्शन पे मिलेगा राजस्थान, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के। ग्रेट बैरियर रीफ के बारे में है। हाल ही में यूनेस्को की जो वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी है उन्होंने एक रिकमेंडेशन दी है। उन्होंने कहा कि ऑस्ट्रेलिया का जो ग्रेट बैरियर रीफ है इसे ऐड कर दिया जाना चाहिए वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स की लिस्ट में एज इंडेंजर। अब यहां पर देखिए, अगर आप देखेंगे मैप में तो ऑस्ट्रेलिया के नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट में यहां पर आपको मिलेगा ग्रेट बैरियर रीफ, जिसकी लंबाई लगभग 2000 किलोमीटर है। ठीक है, ये जो पूरा मरीन इकोसिस्टम है, अंडर वाटर इकोसिस्टम है कोरल्स का, कोरल रीफ का, जिसे आप ग्रेट बैरियर रीफ कह रहे हैं, ये लगभग 2900 इंडिविजुअल रीफ्स और 900 आइलैंड से मिलकर बना है। काफी बड़ा है और इसी वजह से बहुत सारी इकोलॉजिकल कम्युनिटीज, हैबिटेट और स्पीसीज हमें यहाँ पे मिलती हैं। दैट्स वाई ये मोस्ट कॉम्प्लेक्स नेचुरल इकोसिस्टम माना जाता है दुनिया का। ये जो रीफ है ये कोरल सी में लोकेटेड है, ऑस्ट्रेलिया का जो क्वींसलैंड प्रोविंस है उसके किनारे। 1981 में इसे वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा दिया गया। ये एकमात्र ऐसी जीवित चीज है जिसे आप अंतरिक्ष से देख सकते हैं। वैसे तो चीन की दीवार भी दिख जाएगी, लेकिन वो एक निर्जीव चीज है। जो रीफ का स्ट्रक्चर है वो मेनली कोरल पॉलिप से बना हुआ है। बिलियंस ऑफ टीनी ऑर्गेनिजम्स मिलकर इसे बनाते हैं, कोरल पॉलिप्स जिन्हें आप कह सकते हैं। आप बात कर रहे हैं कि कोरल पॉलिप से मिलकर बना हुआ है, कोरल से मिलकर बना हुआ है, एक प्रकार की कोरल रीफ है। तो कोरल रीफ क्या होते हैं? Coral reef under water ecosystem होता है जिसमें कोरल्स के द्वारा एक रीफ बना दी जाती है, एक स्ट्रक्चर। जो रीफ होती है वो कोरल पॉलिप्स की कॉलोनीज होती हैं। मरते जाते हैं, नए पॉलिप्स उनके ऊपर आते जाते हैं और एक स्ट्रक्चर तैयार हो जाता है। ये पॉलिप्स आपस में कैल्शियम कार्बोनेट से जुड़े होते हैं। इनके ऊपर एक प्रोटेक्टिव लेयर होती है जो कैल्शियम कार्बोनेट से बनी होती है। जो कोरल पॉलिप्स होते हैं ये इंडोसिम्बायोटिक रिलेशनशिप रखते हैं एल्गी के साथ। इंडोसिम्बायोटिक मतलब ये होता है कि एक जीव दूसरे जीव में रहने लगता है, तो एल्गीज इनके साथ बिल्कुल चिपके रहते हैं। एल्गीज इनको खाना बना के देते हैं सनलाइट से और उन्हें मिलता है एक बेस रहने के लिए।
90% जो कोरल्स की एनर्जी होती है वो एल्गी ही प्रोवाइड करवाते हैं। ये कैसी कंडीशंस में रह पाते हैं? कोरल्स को रहने के लिए 20 डिग्री से ज़्यादा टेम्परेचर होना चाहिए, उससे कम टेम्परेचर ये नहीं बियर कर पाएंगे। सूटेबल टेम्परेचर वैसे 23 से 25 माना जाता है, 28 29 भी चल जाएगा, लेकिन 35 डिग्री सेल्सियस के ऊपर का टेम्परेचर ये बियर नहीं कर सकते। ये सलाइन वाटर में ही एग्जिस्ट कर पाते हैं। सलिनिटी 27% से 40% के आसपास होनी चाहिए। इन्हें चाहिए होता है शैलो वाटर, उथला हुआ पानी। बहुत गहराई में नहीं जा सकते क्योंकि सनलाइट से जो एल्गीज होते हैं वो खाना बनाते हैं, बहुत गहराई में पानी नहीं, में रोशनी नहीं जा पाएगी। तो 50 मीटर से कम डेप्थ होनी चाहिए। वैसे थोड़ा बहुत और नीचे चल जाएगा, लेकिन 200 मीटर के नीचे की डेप्थ में ये नहीं रह पाएंगे। इंडिया में कोरल रीफ कहाँ है? चार जगहों पर आपको मिलेंगे। गल्फ ऑफ मन्नार में, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड में, लक्षद्वीप आइलैंड में और गल्फ ऑफ कच्छ में। वन थर्ड से ज़्यादा जो दुनिया के कोरल रीफ्स हैं वो आपको ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और फिलीपींस में मिलेंगे। बेनिफिट्स ये हैं कि ये ह्यूमैनिटी को प्रोटेक्ट करते हैं नेचुरल कैलेमिटी से, एक बैरियर की तरह काम करते हैं, जैसे कि इसका नाम ही है ग्रेट बैरियर रीफ। ये रेवेन्यू और एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करवाते हैं because लोग यहाँ पे घूमने टहलने जाना पसंद करते हैं। ये फिशेस, स्टारफिश और सी एनिमल्स के लिए एक हैबिटेट प्रोवाइड करवा देते हैं। देखिए, कोरल्स के ऊपर 2018 में यूपीएससी ने एक प्रश्न पूछा था कोरल रीफ के ऊपर। दुनिया का जो ज़्यादातर कोरल रीफ है वो ट्रॉपिकल वाटर्स में मिलता है। दूसरा ये है कि मोर देन वन थर्ड जो वर्ल्ड के कोरल रीफ हैं वो ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और फिलीपींस में मिलते हैं। जो कोरल रीफ है वो जो हमारे ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट हैं उनसे ज़्यादा एनिमल फाइला यानी कि एनिमल की जो प्रजातियां हैं उनको होस्ट करता है, अपने पास रखता है। सही जवाब है डी। ये तीन के तीनों ही जो गिवन स्टेटमेंट है कोरल रीफ के बारे में वो करेक्ट है।
आर्टिकल एम्बरग्रिस के बारे में है। एम्बरग्रिस यानी कि व्हेल वॉमिट, व्हेल की उल्टी, ये टॉपिक है। पिछले कुछ हफ्तों में मुंबई पुलिस के सामने दो मामले आए जहां पर उन्होंने पांच लोगों को गिरफ्तार किया। वो इलीगल तरीके से एम्बरग्रिस को बेचने का प्रयास कर रहे थे। देखिए, एम्बरग्रिस एक बहुत ही प्रेशियस सब्सटेंस होता है। एक किलो एम्बरग्रिस यानी कि व्हेल की उल्टी की कीमत लगभग एक करोड़ रुपए होती है। क्योंकि इंडिया में इसे बेचना इलीगल है, इसीलिए इसकी ब्लैक मार्केटिंग की जाती है। एम्बरग्रिस एक फ्रेंच वर्ड है ग्रे एम्बर के लिए, जिसे व्हेल वॉमिट कहा जाता है। ये एक सॉलिड वैक्सी सब्सटेंस होता है, चिपचिपा पदार्थ होता है, जो कई बार समंदर में तैरता रहता है और किनारे आ जाता है। जो लोग किनारे रहते हैं, मछुआरे या फिर कोई और, ये उनके हाथ लग जाता है। एम्बरग्रिस किसी को मिलने का मतलब ये है कि उसके हाथों में खजाना आ गया हो। अगर वहां पर ये लीगली बेचा जा सकता है तब तो वो मालामाल हो जाएंगे, अगर लीगली नहीं बेचा जा सकता तो लोग इसे इलीगली बेचने की कोशिश करते हैं। एम्बरग्रिस हमें स्पर्म व्हेल से मिलता है, जो कि व्हेल की एक प्रजाति है, और स्पर्म व्हेल में भी सभी स्पर्म व्हेल्स एम्बरग्रिस नहीं प्रोड्यूस करते, बल्कि उनमें से लगभग पाँच परसेंट ही एम्बरग्रिस प्रोड्यूस करती हैं।
देखिए, जो स्पर्म व्हेल्स होती हैं वो थाउजेंड्स के नंबर में जो स्क्विड बीक्स होती हैं उनको दिन भर में खाती हैं। स्क्विड एक प्रकार का घोंघा होता है, बीक उनकी चोंचनुमा आकृति होती है जो सॉलिड होती है, उसे पचाना मुश्किल होता है। अब देखिए, स्क्विड का जो बीक होता है वो एक सॉलिड सब्सटेंस होता है जो आसानी से पचता नहीं है। तो व्हेल का पेट जो कि कई हिस्सों में बटा होता है, एक घुमावदार इंटेस्टाइन के रूप में वो पेट में से गुजरता है। चूंकि वो पच नहीं पाता तो सॉलिडिफाई होने लगता है और एक कॉम्प्लेक्स प्रोसेस में एम्बरग्रिस में कन्वर्ट हो जाता है। उसके बाद व्हेल उसे अपने एक्सक्रेटा के फॉर्म में बाहर कर देता है, निकाल देता है। इसीलिए कई बार लोग इसे कहते हैं कि इसे व्हेल वॉमिट कहना ही गलत है। केमिकली एम्बरग्रिस में कई सारी चीजें होती हैं लाइक एल्कलॉइड, एसिड्स और एक स्पेसिफिक कंपाउंड एम्बरीन जो कोलेस्ट्रॉल की तरह ही होता है जो स्पर्म व्हेल्स निकालते हैं। जो एम्बरग्रिस होता है वो वैल्यूएबल इसलिए है क्योंकि इसका परफ्यूम इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। इसे इसीलिए कई बार फ्लोटिंग गोल्ड, तैरता हुआ सोना भी कह दिया जाता है। एक किलो एम्बरग्रिस की कीमत लगभग एक करोड़ है इंटरनेशनल मार्केट में। परफ्यूम मार्केट में इसका इस्तेमाल किया जाता है because इसकी खुशबू कस्तूरी की तरह होती है जो कि बहुत ही ज़्यादा प्रेशियस है। ऐसा भी माना जाता है कि दुबई जैसे देशों में, देखिए दुबई जैसे देशों में इसकी ज़्यादा डिमांड है because वहाँ का जो परफ्यूम मार्केट है वो काफ़ी ग्रोन है। एंशिएंट इजिप्ट में इसे जलाकर खुशबू निकाली जाती थी और कई सारे ट्रेडिशनल मेडिसिन्स में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है वेरियस बीमारियों को क्योर करने के लिए। इसी लिहाज से ये एक बहुत ही रेयर लेकिन प्रेशियस सब्सटेंस बन जाता है। स्पर्म व्हेल की बात करें, इसे कैचलॉट भी कहा जाता है। ये दांतों वाले व्हेल्स में सबसे बड़ी होती है। इसका जो आगे का मुंह होता है वो चौकोर होता है, जबकि नीचे का जबड़ा काफी पतला होता है। देखिए ये, इसीलिए इसे आसानी से, ये जबड़ा काफी पतला होता है, इसीलिए इसे आसानी से पहचाना जा सकता है। डार्क ब्लू ग्रे इसका कलर होता है या फिर ब्राउनिश, व्हाइट पैचेस इसकी बॉडी पर होते हैं और पैडल लाइक फ्लिपर्स होते हैं। ये कुछ ऐसे, ये कुछ स्पेसिफिक फीचर्स हैं जिनके माध्यम से इसे हम आसानी से पहचान सकते हैं। ये टेम्परेट और ट्रॉपिकल वाटर्स में पाया जाता है लगभग पूरी दुनिया में। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में वल्नरेबल है, साइट्स के अपेंडिक्स वन में है और wild life protection act of 1972 के शेड्यूल वन में है। हमारा next article lidar based survey of forest areas के बारे में है। हाल ही में यूनियन Environment मिनिस्टर ने वर्चुअली एक इवेंट को रिलीज किया। एक डिटेल्ड प्रोजेक्ट रिपोर्ट जो लिडार बेस्ड सर्वे के ऊपर है, दस राज्यों के फॉरेस्ट एरियाज के लिए, उस पर बात हुई। Lidar, light detection and ranging. देखिए ये जो सर्वे किया जाएगा ये वेबकॉस के द्वारा किया जाएगा। 2020 के जुलाई में ये प्रोजेक्ट इनको दिया गया था। 18 करोड़ की इसकी कॉस्ट थी और 26 राज्यों में इसे इंप्लीमेंट किया जाना था। अभी 10 में शुरू किया जाएगा। वेबकॉस की बात करें तो मिनी रत्ना पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है जो मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के तहत काम करती है। 10 राज्य जो मैप किए जाएंगे those will be Assam, Bihar, Chhattisgarh, Goa, Jharkhand, Madhya Pradesh, Maharashtra, Manipur, Nagaland और त्रिपुरा। लिडार टेक्निक का इस्तेमाल किया जाएगा जिसमें लाइट के माध्यम से एक थ्री डी इमेज तैयार की जाएगी।
ऑब्जेक्टिव बिल्कुल क्लियर ये है कि हम पता करें कि वहां का टेरेन कैसा है। ऐसा तो नहीं कि पानी बरसेगा और बह के तुरंत निकल जाएगा, फ्लोरा और फौना के लिए पानी वहां रुकेगा नहीं और जो वाटर टेबल है वो रिचार्ज भी नहीं होगा। ये जानकारी हमें इस इमेजिंग के जरिए मिल जाएगी, तो फिर वहां पर बदलाव किए जाएंगे। कोशिश ये की जाएगी कि बरसात का पानी कैच किया जाए और जो रन ऑफ स्ट्रीम है उसे रोका जाए। राज्यों को इंप्लीमेंटेशन की जिम्मेदारी दी जाएगी और इंप्लीमेंटेशन के लिए राज्यों को पैसा दिया जाएगा कंपा के तहत, जो फंड है compensatory afforestation fund management and planning authority, CAMPA इस पैसे को देगी। जो जंगल काटे जाते हैं उनके कंपनसेशन के तौर पे पैसा मिलता है, इंडस्ट्रीज के द्वारा दिया जाता है, उसी पैसे का इस्तेमाल यहाँ पर वाटर रिसोर्सेज को सही करने के लिए किया जाएगा। लिडार की बात करें तो रिमोट सेंसिंग मेथड है ये, जहां पे पल्स लेजर्स का इस्तेमाल किया जाता है डिस्टेंस पर किसी चीज को मैप करने के लिए। लाइट पल्सेस छोड़ी जाती हैं, उसके माध्यम से हम प्रिसाइज थ्री डी इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं अर्थ के जिस सरफेस पे वो लाइट पल्सेस छोड़ी जाती हैं वहां। यूजुअली लिडार जो इक्विपमेंट है इसमें तीन इंस्ट्रूमेंट होते हैं, एक होती है लेजर लाइट, दूसरा स्कैनर और तीसरा जीपीएस रिसीवर। यूजुअली इस इक्विपमेंट को एयरप्लेन या फिर हेलीकॉप्टर्स पे लगा दिया जाता है। तरीका बहुत आसान सा है, लाइट को जमीन पर छोड़ा जाता है, वो लाइट जमीन पर जाकर एरिया को मैप करता है, टेरेन को मैप करता है और फिर लाइट वापस आती है। लाइट के जाने और आने का समय होता है जिसके माध्यम से हम दूरी पता कर सकते हैं कि जिस एरिया को मैप किया गया है वो लिडार से कितनी दूरी पर है और वो टेरेन कैसा है, ऊपर नीचे। इसके माध्यम से हमें जानकारी मिल जाएगी जो भी फॉरेस्ट एरिया है उसके टेरेन की, और हम कंजर्वेशन एफर्ट्स और बेहतर कर सकते हैं। 2018 के प्रीलिम्स में एक प्रश्न पूछा गया था कि जीपीएस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कहां किया जा सकता है। Mobile phone operations, banking operation, controlling of power grids. आपको बताना था सही जवाब क्या है। तो ऐसे सवाल जैसे जीपीएस टेक्नोलॉजी पे पूछ रहे हैं तो वो लिडार पे भी पूछ सकते हैं, यू मस्ट नो। वैसे इसका सही जवाब ऑल 1, 2 एंड 3 है। तो ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं। बंगाल मॉनिटर लिजार्ड के बारे में है। उड़ीसा के फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने अभी हाल ही में एक ऑर्गेनाइज्ड ट्रैफिकिंग रैकेट को पकड़ा है, जिनके साथ हमें 7 बंगाल मॉनिटर लिजार्ड्स मिले हैं। इनकी ट्रैफिकिंग की जा रही थी। बंगाल मॉनिटर या फिर कॉमन इंडियन मॉनिटर, ये एक बहुत बड़ी छिपकली होती है, लिजार्ड होती है, मेनली टेरेस्ट्रियल है, जमीन पर रहना पसंद करती है, कार्निवोर्स हैं, जहरीले नहीं होते, मतलब आपको काट के जान से मारेंगे नहीं। जो मॉनिटर लिजार्ड होता है उसे डब्ल्यू पी ए यानी कि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में शेड्यूल 1 में प्रोटेक्ट किया गया है, क्योंकि इन्हें रेगुलरली मारा जाता रहा है। हालांकि इस प्रोटेक्शन के बाद भी इन्हें मारा जाता है मीट, ब्लड और ऑयल के लिए। इस स्पीसीज को लीस्ट कंसर्न लिस्ट किया गया है आईयूसीएन की रेड लिस्ट में, बट इंडिया में इनकी पोचिंग काफ़ी तेज है, इस वजह से इनकी पॉपुलेशन धीमे धीमे कम होती जा रही है। नेक्स्ट आर्टिकल है बारनरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में। World wide fund for nature का जो इंडिया विंग है उसने अभी हाल ही में नोटिस किया है कि बारनदी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो आसाम में है वहां पर कुछ टाइगर्स हैं। उसके बाद ये न्यूज में आया। ये नदन आसाम में है जो बक्सा और उदलगुरी डिस्ट्रिक्ट हैं जो भूटान के बॉर्डर के पास हैं, वहां पे दो नदियां हैं। जो बारनदी रिवर है वो इस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के पश्चिम में बहती है और जो नालापारा रिवर है वो इसके पूर्वी हिस्से में बहती है, मतलब ये उसको बाउंड्री बनाते हैं। स्टेटस 1980 में इसे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का दिया गया था गवर्नमेंट ऑफ आसाम के द्वारा। बारनदी को पिग्मी हॉग और हिस्पिड हेयर इन्हें प्रोटेक्ट करने के लिए स्पेसिफिकली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का दर्जा दिया गया था। बायोडाइवर्सिटी की बात करें तो यहाँ पर आपको एशियन एलिफेंट और टाइगर मिल जाएंगे। 60% जो बारनदी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का एरिया है वो ग्रासलैंड है और अब ये ग्रासी वुडलैंड हो गया है बिकॉज बहुत सारा पेड़ वगैरह प्लांट कर दिया गया है यहाँ पे। जो मेन फॉरेस्ट टाइप है यहाँ पे that is tropical moist deciduous. इसके अलावा आपको मिक्स्ड स्क्रब ग्रासलैंड्स मिलेंगे। वेजिटेशन देखिए ड्रास्टिकली मॉडिफाई हो गई है ह्यूमन एक्टिविटी की वजह से। जो नेचुरल वेजिटेशन है वहां पर बहुत सारे कमर्शियल प्लांटेशन कर दिए गए हैं, इसीलिए तो हम देखते हैं कि ग्रासी वुडलैंड हो गया है, पेड़ वगैरह लगा दिए गए हैं। कुछ और प्रोटेक्टेड एरियाज जो आपको आसाम में ही मिलते हैं, दो हज़ार Dibru Saikhowa national park, Manas national park, Nameri national park, Rajiv Gandhi Orang national park और काजीरंगा नेशनल पार्क। तो आपको इसे याद रखना है कि कौन सा नेशनल पार्क कहाँ पर है। यहाँ पे देखिए सारे नेशनल पार्क ही हैं, तो क्या आप मुझे कोई ऐसा कोड बता सकते हैं जिसके माध्यम से ये सारे नेशनल पार्क्स आप दिमाग में बिठा सकें? क्योंकि पूछ लिया जाता है ना कई बार, हमने पहले भी क्वेश्चंस देखे हैं, यूपीएससी ने टाइगर रिजर्व नेशनल पार्क पे क्वेश्चंस पूछे हुए हैं। तो आप अगर कुछ बता सकते हैं जिसके माध्यम से हम इन पांचों नेशनल पार्क्स को दिमाग में बिठा सकें और आसानी से याद रह जाए कि ये सारे आसाम में हैं, तो कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा।
हमारा अगला आर्टिकल है नए फ्लाई ऐश यूटिलाइजेशन रूल्स से संबंधित। Ministry of Environment, Forest and Climate Change ने ये जो फ्लाई ऐश यूटिलाइजेशन की डेडलाइन है उसको एक्सटेंड कर दिया है। अब सबसे पहले समझिए फ्लाई ऐश कहाँ से आ रहा है। तो जो थर्मल पावर प्लांट्स हैं वहाँ पर जैसे ही कोल बर्न होगा, लिग्नाइट बर्न होगा, तो वहाँ से आउटपुट में आपको निकल के मिलने वाला है फ्लाई ऐश, पहली चीज़। दूसरी चीज़, इसमें और कौन-कौन सी चीज़ें होती हैं। फ्लाई ऐश में सिलिका की ऑक्साइड्स, एल्यूमिनियम और कैल्शियम होता है। साथ में कुछ खतरनाक केमिकल्स या फिर कुछ खतरनाक कंपाउंड्स भी होते हैं, जैसे आप देखें आर्सेनिक, बोरॉन, क्रोमियम, लेड, ये सारी चीज़ें होती हैं। लेड से संबंधित बीमारियों के बारे में आपको मालूम है, गंगा बेल्ट में आर्सेनिक और लेड से संबंधित बहुत सारे इश्यूज हैं। पर्टिकुलरली बंगाल में आर्सेनिक से जो कार्सिनोजेनिक इफेक्ट होता है, मतलब कैंसर कॉजिंग इफेक्ट होता है, वो देखा गया है। ये हवा को भी पॉल्यूट कर देता है और पानी को भी पॉल्यूट कर देता है। अब इस सिचुएशन में हमें ज़रूरत है कि एक प्रॉपर डिस्पोजल का तरीका हो और इसी के लिए ये रूल्स लाए गए हैं। जैसे अगर इंडियन कोल की बात करें तो इंडियन कोल में ऐश कंटेंट ज़्यादा होता है, जो राख होती है वो ज़्यादा निकलती है 30 से 45% तक। उसकी दूसरी तरफ जो हम इंपोर्ट करते हैं कोल, उसमें से जो राख है वो 10 से 15% के आसपास निकलती है। 55% के आसपास जो प्रोडक्शन हो रहा है कोल और लिग्नाइट से थर्मल पावर प्लांट्स में, उसमें फ्लाई ऐश जनरेट हो रही है कितनी? 226 मिलियन टन्स, ये 2018-19 का डेटा है, जिसमें से 83% जो फ्लाई ऐश है उसको यूटिलाइज कर लिया गया है। अभी जो नई नोटिफिकेशन है इसके बारे में थोड़ी चर्चा करें तो सबसे पहले इस तरीके की नोटिफिकेशन 1999 में आई थी, जिसमें 100% फ्लाई ऐश को यूटिलाइज करने की बात कही गई थी अगले 10 सालों में, मतलब 2009 तक आपको यूटिलाइज करना है 100% फ्लाई ऐश जो थर्मल पावर प्लांट से निकल रही है। इसके बाद एक और रूल आता है जिसमें सेम वही बात करी जाती है, लेकिन यहाँ पर जो मियाद है 10 साल की रखने की जगह 3 से 5 साल की रख दी गई थी। Shorter fly ash utilisation cycle का एक कॉन्सेप्ट लेके आए, जिसमें 4 साल में एक सिलसिलेवार तरीके से आपको फ्लाई ऐश को यूटिलाइज करना है। उसके बाद 3 ईयर साइकिल की भी बात करी जाती है, 100% यूटिलाइजेशन जिसमें आपको करना है। अब जो 100% यूटिलाइजेशन नहीं कर पा रहे हैं लेकिन परफॉर्मेंस अच्छा खासा है, जैसे 60 से 80% के आसपास कर पा रहे हैं या फिर बिलो 60% है, तो उनको ग्रेस देने के भी प्रावधान है कि आप 1 साल और एक्सटेंड कर सकते हैं, 2 साल और एक्सटेंड कर सकते हैं। यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट टर्म है जिसको आपको जानना जरूरी है, वो है लेगेसी फ्लाई ऐश। जो फ्लाई ऐश पहले की बची हुई है, जो अनयूटिलाइज्ड रिमेनिंग फ्लाई ऐश है, उसको लेगेसी फ्लाई ऐश कहते हैं। और यहाँ पर प्रावधान ये है, नए रूल्स में ये कहा है कि 10 साल उसको एक्सटेंड कर दिया गया, आप लेगेसी फ्लाई ऐश को भी यूज कर सकते हैं, यूटिलाइज कर सकते हैं। इसके साथ में एक पोल्यूटर पेज प्रिंसिपल भी इंट्रोड्यूस किया गया है। इसमें 1000 रुपए प्रति टन का एक तरीके से आप देखिए जुर्माना लगाया जा रहा है अगर आप अनयूटिलाइज्ड फ्लाई ऐश को अपने पास रख रहे हैं तो। अगर प्लांट जो है वो एक डिजायर्ड परसेंटेज को अचीव नहीं कर रहा है, अगर 80% से कम उसका परफॉर्मेंस है यूटिलाइजेशन में, 3 साल में ये चीज़ पता लगाई जाएगी, तो उस स्थिति में 1000 रुपये प्रति टन का जुर्माना लगेगा। इसके साथ में कंस्ट्रक्शन और ट्रांसपोर्टेशन में एक और इंपॉर्टेंट बात कही गई है कि जो भी थर्मल पावर प्लांट ये कंप्लाई नहीं कर पाएगा, नॉन कंप्लायंस होने के समय में उनको फ्री ऑफ कॉस्ट में ट्रांसपोर्ट करके देना पड़ेगा फ्लाई ऐश को, ऐसी किसी भी कंस्ट्रक्शन एजेंसी को जो कि फ्लाई ऐश का काम कर रही है, चाहे वो 300 किलोमीटर के रेडियस में हो तो भी। मतलब एक मियाद रख दी है थर्मल पावर प्लांट के, अगर आपने यूटिलाइज नहीं किया तो आपके थर्मल पावर प्लांट के 300 किलोमीटर के रेडियस में जो भी होगा वहां आपको अपना फ्लाई ऐश को भेजना पड़ेगा और उसका जो कॉस्ट होगा वो आपकी जेब से जाएगा। इसमें central pollution and control board का भी एक इंपॉर्टेंट रोल है, एग्जामिनेशन का रोल है, मॉनिटरिंग का रोल है, ताकि मॉनिटर करा जा सके रियल टाइम में कितनी ऐश अवेलेबल है और किस तरीके से उनका यूटिलाइजेशन हो रहा है। एक और इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है जो कि रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है, national mission on use of biomass. अब आपको मालूम है नॉर्थ इंडिया में तो पर्टिकुलरली जैसे ही विंटर शुरू होते हैं तो स्टबल बर्निंग का इशू आने लगता है, जिसकी वजह से पोल्यूशन होता है, पूरी हवाओं में सिर्फ आपको धुआं धुआं दिखता है। तो ऐसा कहा जा रहा है कि अगर थर्मल पावर प्लांट में आप इन स्टबल्स को बर्न करें तो इससे क्या होगा, को फायरिंग जो होगी वो बढ़ेगी। को फायरिंग मतलब दो अलग अलग फ्यूल्स को आप साथ में बर्न कर रहे हैं, इसके अलावा आर एन डी एक्टिविटीज़ की भी बात करी जाती है। हमें आर एन डी एक्टिविटीज़ की ज़रूरत है जिससे सिलिका और एल्कलाइज जो होते हैं बायोमास पैलेट में, उनको भी हम किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं, उनकी डिज़ाइन वगैरह के बारे में बात करी जा रही है। और भी जो भी कॉन्स्ट्रेंट्स हैं, जैसे कि सप्लाई चेन में कॉन्स्ट्रेंट्स है, प्रॉपर आपको सप्लाई कंटिन्यूसली मैच करनी है, उसके बारे में बात करी जाएगी। एग्रीकल्चर रेसिड्यूज़ को आप कैसे ट्रांसपोर्ट करेंगे, कैसे पहुंचाएंगे पावर प्लांट तक, ये सारी चर्चा इसमें करी गई है। दूसरी खबर है कि जो खाना पकाने के लिए हम तेल उपयोग करते हैं वो बच जाता है। तेल उपयोग कर लिया, उसके बाद तेल तो बच गया, आपने खाना पका लिया, अब आप उस तेल को वापस यूज़ नहीं करेंगे। यहाँ पर इंडियन ऑयल ने शुरू कर दिया है उसी तेल से बायोडीजल बनाना। इसको आप कहते हैं used cooking oil. Used cooking oil को अगर आप यूज़ करते जाते हैं तो उससे दिक्कतें होती हैं, सीरियस एलिमेंट्स हो जाते हैं, जैसे हाइपरटेंशन का इशू है, कैंसर है, अल्जाइमर्स है, लिवर की बीमारियां हो जाती हैं। इसीलिए बहुत ज़रूरी है कि जो यूज्ड कुकिंग ऑयल है इसको अलग कर दिया जाए, आप इसको फर्दर कुकिंग में यूज़ ना करें, फूड चेन में इसको आप कंज्यूम ना करें। इसके अलावा सामान्यतः बीमारियां जैसे ओवरवेट या मोटापा, ओबेसिटी, ये सारी चीज़ें भी होती है अगर आप यूसीओ को यूज़ करते हैं। तो एक तरफ आपकी हेल्थ को इश्यूज है, हेल्थ को हार्म होगा, दूसरी तरफ एनवायरमेंटल इश्यूज भी है, क्योंकि अगर आप सीधा उसको नाली में डाल देंगे तो वो नाली जाम कर देगा, क्लॉगिंग होती है ड्रेनेज में, वो एक दूसरा एनवायरमेंट कॉन्स्ट्रेंट बन जाता है। इकोनॉमिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो इंडिया में बहुत ज़्यादा, लगभग 2700 करोड़ लीटर्स जो कुकिंग ऑयल है उसको कंज्यूम करा जाता है। 140 करोड़ यूसीओ में आपको मिलता है, यूसीओ मिलता है 140 करोड़, मतलब यूज्ड कुकिंग ऑयल मिलता है। अब अगर हम उसको चाहें तो 110 करोड़ लीटर बायोडीजल उससे हर साल बना सकते हैं अगर इस प्रक्रिया को यूज करा जाए। साथ में ये सर्कुलर Economy का जो कॉन्सेप्ट है उसको भी फर्दर बूस्ट करता है। अब देखिए बायोडीजल के बारे में थोड़ी जानकारी ले लें तो पहली चीज़ तो एक ऑल्टरनेटिव फ्यूल है। ये बनाया का किस चीज़ से जाता है, वेजिटेबल ऑयल यूज़ कर सकते हैं, एनिमल फैट्स का यूज़ कर सकते हैं, टैलो भी एनिमल फैट को ही टैलो कहते हैं, और जो भी आपका बचा कुचा वेस्ट कुकिंग ऑयल है उसका यूज़ हो सकता है। जो ऑयल है उससे बायोडीजल बनाने के प्रोसेस को ट्रांस ईस्टरिफिकेशन कहते हैं, ये आप याद रखें, मैच द कॉलम में पूछा जा सकता है। और पूरा प्रोसेस जो होगा वो कार्बन न्यूट्रल होने वाला है। ऑयल सीड्स जो कार्बन एब्जॉर्ब कर रही है वो सेम कार्बन जो है वो रिलीज हो जाएगा, इस तरीके का एक साइकिल इंश्योर करा जाएगा। ये पूरा प्रोसेस बायोडिग्रेडेबल है और नॉन टॉक्सिक। साथ में इसमें बहुत सारी मिनिस्ट्रीज भी साथ में आई हैं ताकि बायोडीजल को किस तरीके से यूज्ड कुकिंग ऑयल को प्रोक्योर करके उसे बायोडीजल बनाया जा सके। जैसे ministry of petroleum, natural gas and steel भी आ गई, उसके बाद ministry of health and family welfare, science and technology, earth sciences, ये सारी मिनिस्ट्रीज भी इसमें अपना इंटरेस्ट शो कर रही हैं।
अब एम क्या है? एम सबसे इंपॉर्टेंट है कि कलेक्शन और कन्वर्शन यूज्ड कुकिंग ऑयल का करना, उसके लिए एक इकोसिस्टम डेवलप करने की ज़रूरत है। ये एंटरप्रेन्योर्स के लिए एक अपॉर्चुनिटी भी देगा ताकि वो कलेक्शन में अपना हाथ दे पाएँ, कन्वर्शन के प्लांट्स लगा पाएँ। उससे Environment को भी बहुत ज़्यादा फायदा होगा, हेल्थ इश्यूज भी कम होंगे क्योंकि हम यूसीओ कंज्यूम नहीं करेंगे, और भी तमाम फ़ायदे देखे जा रहे हैं। साथ में नेशनल पॉलिसी ऑन बायोफ्यूल्स जो 2018 में लाई गई थी वो भी इस पर्टिकुलर कदम को बहुत ज़्यादा एनकरेज करेगा, क्योंकि इस पर्टिकुलर पॉलिसी में बताया गया है नॉन एडिबल ऑयल सीड से भी आप बायोडीजल को प्रोड्यूस कर सकते हैं या फिर यूज्ड कुकिंग ऑयल को यूज़ कर सकते हैं आप, या फिर शॉर्ट गेस्टेशन क्रॉप्स को भी यूज़ कर सकते हैं बायोडीजल बनाने के लिए। इसके साथ में एफएसएसएआई ने एक रूको इनिशिएटिव लॉन्च किया था 2019 में, जिसका मतलब था रीपर्पस यूज्ड कुकिंग ऑयल। इसमें कहा जाता था कि जो कुकिंग ऑयल आपने यूज़ कर लिया है, सही मायने में जो आपने खाना बनाने के लिए यूज़ कर लिया है, होटलों ने, केटरर्स ने, बड़े-बड़े जो स्नैक मेकर्स होते हैं उन सब ने, तो वो ऑयल हम आपसे प्रोक्योर कर लेंगे और उसी को कन्वर्ट कर देंगे हम बायोडीजल में। ये कॉन्सेप्ट रूको में आया था। अब रिको, रूको के साथ कुछ चैलेंजेस भी आए थे, उन चैलेंजेस की बात करें। सबसे पहले तो आपको एक सप्लाई चेन एस्टैब्लिश करनी होगी प्रॉपर कलेक्शन और कन्वर्शन के लिए, पहला चैलेंज। दूसरा है कि जो यूसीओ होता है, यूज्ड कुकिंग ऑयल होता है, उसमें फ्री फैटी एसिड्स होते हैं और पानी होता है, उसको आपको रिमूव करने की ज़रूरत है। मतलब वो ऐसा नहीं होता कि आप रेडी टू यूज़ है, उसको भी आपको ट्रीट करना होगा। साथ में लार्ज जो फूड बिजनेस ऑपरेटर्स हैं उनके साथ आपको सामंजस्य बैठाने की ज़रूरत है, कोऑर्डिनेट करने की ज़रूरत होगी। कैसे आपको कलेक्ट करना है, एग्रीगेशन कैसे करना है, उन सब के लिए भी एक प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर, एक प्रॉपर सेटअप की ज़रूरत होगी।
तो आज के इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.